Hello everyone, welcome to our YouTube channel audioverse. Ancient godly monarch chapter एक हज़ार पाँच सौ इक्यानवे टू एक हज़ार छह सौ। सम्राट मंडप के बारे में समाचार अभी भी फैलता रहा। यह तीन महीने के अंत तक पहुँचने वाला था और सम्राट मंडप के लिए लिफायर सिटी छोड़ना बहुत संभव था। इससे और भी लोग बेहद दुखी हुए। एक क्षेत्र तभी मज़बूत होगा जब उसमें लगातार नए रक्त शामिल होंगे। यदि हर कोई गवर्नर जिया हो की तरह काम करता है तो भविष्य में कौन लिफायर सिटी में एक नई प्रमुख शक्ति स्थापित करने का साहस करेगा? इसके अलावा हर कोई ग्रैंडमास्टर डी की क्षमताओं को स्पष्ट रूप से देख सकता था। बहुत से लोग अब भी उस खजाने को खरीदना चाहते थे जिसे उसने खुद गढ़ा था। लेकिन अभी ग्रैंडमास्टर डी को गवर्नर जिया हो द्वारा मजबूर किया जा रहा था। यह स्वाभाविक रूप से कुछ ऐसा था जो कई लोग देखना नहीं चाहते थे। इसलिए निंदनीय अफवाहें और भी भयंकर रूप से फैल गईं। लेकिन अब सब कुछ निराशाजनक लग रहा था, स्थिति को उलटने का कोई तरीका नहीं था। तीन महीने होने को थे, लेकिन अभी तक राज्यपाल की जागीर से कोई खबर नहीं आई थी। किसी भी मामले में राज्यपाल की जागीर द्वारा संचालित शक्ति भारी है, जनता की राय अकेले उन्हें प्रभावित करने में असमर्थ थी। अहंकारी गवर्नर जिया हो बिल्कुल परवाह नहीं करेगी। इस शक्तिउन्मुख दुनिया में जब तक आप पर्याप्त शक्तिशाली हैं और आपके पास पर्याप्त अधिकार है तो क्या हुआ अगर दूसरे आपको शाप देते हैं? वह शिया हो केंद्रीय शहर क्षेत्रों का राजा था। अगर शिया हो चाहता था कि सम्राट मंडप गायब हो जाए तो वह गायब हो जाएगा। दितियान के कई परिचित भी दितियान को अपनी सांत्वना देने के लिए सम्राट मंडप गए। बड़ी शक्तियाँ भी थीं जो उन्हें अतिथि वृद्ध बनने के लिए आमंत्रित कर रही थीं। यहाँ तक कि अगर उनका व्यवसाय सम्राट मंडप मौजूद नहीं था, ग्रैंडमास्टर डी तियान अभी भी बेहद लोकप्रिय थे। लेकिन इस समय राज्यपाल की जागीर वास्तव में काम कर रही थी। उन्होंने लौहर्त वाले तरीकों का इस्तेमाल किया और सीधे लोगों के एक समूह पर कब्जा कर लिया। उसके बाद उन्होंने केंद्रीय शहर क्षेत्रों में घोषणा की कि उन्होंने सम्राट मंडप के मामले में शामिल सभी लोगों को पूरी तरह से पकड़ लिया था और उन्हें कैद कर लिया था। उन्होंने सम्राट मंडप को आराम से आराम करने और फिर से खोलने के लिए स्वतंत्र महसूस करने के लिए भी कहा। भविष्य की परेशानी के बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं थी। गवर्नर की जागीर से इस खबर के प्रसारित होने के बाद मध्य शहर के क्षेत्रों में अनगिनत लोगों ने थोड़ा अचंभित महसूस किया। इस अचानक उलटफेर ने उन्हें पूरी तरह से समझ नहीं पाया कि क्या हो रहा है। राज्यपाल की जागीर से समझौता किया था। कई डांट और चर्चाओं के बीच राज्यपाल की जागीर ने आखिरकार काम किया। उन्होंने मास्टरमाइंड को भी पकड़ लिया और सम्राट मंडप को आगे बढ़ने और अपने व्यवसाय के साथ फिर से शुरू करने के लिए कहा। क्या हो रहा था? इसके अलावा गवर्नर की जागीर द्वारा की गई ये हरकतें बेहद रहस्यमयी थीं।
उन्होंने यह नहीं बताया कि मास्टरमाइंड कौन थे। इस बिंदु पर कई लोगों ने अनुमान लगाया कि इन मामलों के पीछे का पानी निश्चित रूप से बहुत गहरा होना चाहिए। लेकिन कम से कम इस घटना को सुलझा हुआ माना जा सकता था। तीन महीने की समय सीमा समाप्त हो गई और सम्राट मंडप फिर से खुल गया। गवर्नर की जागीर के बारे में पिछली निंदनीय अफवाहों के साथ साथ इस तथ्य के कारण कि डितियान ने कहा था कि सम्राट मंडप को फिर से खोलने का प्रबंध करना चाहिए तो वह नीलामी के लिए तीन अद्वितीय खजाने निकालेगा। इस प्रकार आज सम्राट मंडप खचाखच भरा हुआ था। पता नहीं कितने विशेषज्ञ आए। मोटे तौर पर यहाँ लोगों की संख्या उस समय की तुलना में दस गुना अधिक थी जब उनका व्यवसाय अतीत में अपने चरम पर था। इस राशि के लोगों ने उन लेन देन करने वालों को खुशी से पागल कर दिया, जिन्होंने सम्राट मंडप के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए थे। ग्रैंड सुपरवाइजर मोफी और मोजूनी दोनों ही इतने व्यस्त थे कि वे इसे संभाल ही नहीं पा रहे थे। पूरा सम्राट मंडप जीवन और हँसी से भर गया। तो यह पता चला कि राज्यपाल की जागीर जानबूझकर सम्राट मंडप की मदद कर रही थी। भीड़ में कई लोगों का यही विचार था। अगर गवर्नर जिया हो को यह पता चला तो कोई केवल आश्चर्य कर सकता था कि क्या वह इतना क्रोधित होगा कि वह खून खांसेगा। जिया हो की भावनाएँ स्वाभाविक रूप से इतनी अच्छी नहीं थीं। सम्राट मंडप में जीवंत माहौल के विपरीत राज्यपाल की जागीर के भीतर का माहौल बेहद ठंडा महसूस हुआ। गवर्नर की जागीर के अलावा यान कबीले, हान कबीले और वेई कबीले भी बेहद नाखुश थे। अभी उनके कबीले के नेता राज्यपाल की जागीर में इकट्ठे हुए थे। गवर्नर जिया हो, क्या आपने यह नहीं कहा कि डितियान ने लिफायर एम्पायरियन को नाराज़ कर दिया है? आप हमारे आदमियों को क्यों पकड़ रहे हैं? हान कबीले के नेता ने पूछा, उसका स्वर अप्रसन्नता से भरा हुआ था। अतीत में उन्होंने पहले ही जियाहो को खजाने के साथ उपहार में दे दिया था और उसकी मौन स्वीकृति प्राप्त कर ली थी। लेकिन अब जियाहो ने वास्तव में अपने कई अमर सम्राटों की गिरफ्तारी का आदेश दिया है। क्या हो रहा था? यह सही है। गवर्नर शियाहो, हमने ऐसा केवल इसलिए किया क्योंकि गवर्नर के मनोर ने अतीत में इसे मंजूरी दे दी थी। अब जब तुम यह कर रहे हो तो क्या तुम बहुत दूर नहीं जा रहे हो? वे कबीले का नेता भी बेहद नाखुश था। वे आज यहाँ आए थे क्योंकि वे अपने अमर सम्राटों को वापस पाना चाहते थे, लेकिन जिया हो ने वास्तव में तीनों कबीले के नेताओं को अपने आदमियों को वापस पाने से मना किया था। इसलिए उनके स्वर स्वाभाविक रूप से बदल गए। हालाँकि जिया हो केंद्रीय गवर्नर थे और उनके पास अपार अधिकार और शक्ति थी, वे सभी अभिजात वर्ग के थे जिनकी नींव बहुत गहरी थी। शिया हो अपनी इच्छानुसार उन्हें धमका नहीं सकता था। किसी को पता होना चाहिए कि उत्तरी शहर क्षेत्रों में पहले से ही एक जियालन कबीला था जिसके बारे में लिफायर एम्पायर भी कुछ नहीं कर सकता था, अकेले एक शहर क्षेत्र के गवर्नर को छोड़ दें। हालाँकि ये तीन कबीले जियालन कबीले से बहुत हीन थे, फिर भी वे प्राचीन कुलीन वर्ग माने जाते थे। यदि वे सेना में शामिल हो जाते हैं तो गवर्नर शिया हो को वास्तव में कई परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। इस राज्यपाल ने आप सभी को कब मौन स्वीकृति दी, इस तरह सवाल किए जाने पर जियाहो की अभिव्यक्ति काली पड़ गई। कबीले के तीन नेताओं को घूरते हुए उसकी आँखें बेहद ठंडी थीं।
ऐसा लगता है कि कबीले के तीनों नेताओं को उसका गुस्सा महसूस हो गया था। यह सुनते ही उनकी आँखें चमक उठीं और खांसते हुए खून निकलने लगा। उन्हें स्पष्ट रूप से याद था कि उनकी बैठक के दौरान जिया हो ने वास्तव में अपना रवैया स्पष्ट रूप से व्यक्त नहीं किया था, लेकिन जब वे जा रहे थे, एक वाइस गवर्नर उनके पास आया और संकेत दिया कि गवर्नर की जागीर ने चुपचाप उनके कार्यों का अनुमोदन किया। हालाँकि यह कुछ ऐसा नहीं था जिसे जिया हो ने कहा था, इसे एक बहुत स्पष्ट संकेत माना जा सकता है है ना? आप तीनों कबीले के नेताओं का लहजा वास्तव में दबंग है। यदि इस गद्दी ने आज अमर सम्राटों को मुक्त करने से इनकार कर दिया है तो क्या आप सभी मेरे खिलाफ कार्रवाई करने की योजना बना रहे हैं? जिया हो के चेहरे पर एक भयावह भाव था। भगवान राज्यपाल को गलत समझा होगा। हम केवल चिंतित हैं। हान कबीले के नेता के एक पल के लिए शुरू करने के बाद उनका लहजा थोड़ा और सुरीला हो गया। गवर्नर जिया हो, जिन लोगों को आपने बंदी बनाया है, वे सभी अमर सम्राट हैं। हम स्वाभाविक रूप से आशा करते हैं कि उन्हें कुछ नहीं होगा, लेकिन हमारा अत्यधिक बलवान होने का कोई इरादा नहीं है। वी कबीले के नेता ने बात की। हम जिया ने ठंडेपन से सूंघा। चूँकि आप सभी उत्तर इतनी बुरी तरह से चाहते हैं, यह सीट आप लोगों को बताएगी। इस मामले ने बहुत हंगामा किया, जिससे लिफायर एम्पायरियन बेहद नाखुश हो गया। वह चाहता है कि मैं सभी निंदनीय अफवाहों को शांत कर दूँ ताकि मैं केवल ऐसा कर सकूँ और आपके आदमियों को पकड़ सकूँ। मैं स्वाभाविक रूप से उन्हें मुक्त करने के तरीकों के बारे में सोचूँगा, लेकिन अगर आप तीनों मुझे मजबूर करना चाहते हैं तो मुझे दोष न दें अगर मैं अंत तक सब कुछ जांचता हूँ। यह यान कबीले के नेता ने शुरू किया। जिया हो स्पष्ट रूप से उन्हें धमकी दे रही थी। कबीले के तीनों नेताओं के चेहरे बेहद भद्दे हो गए थे, लेकिन उन्होंने फिर भी नरम रुख अपनाया, भगवान राज्यपाल, इतनी जल्दी मत करो। हम स्वाभाविक रूप से समझते हैं कि लॉर्ड गवर्नर इस मामले को सुलझा लेंगे। चूँकि यह मामला है, हम पीछे हटेंगे और आपको इसे पूरी तरह से संभालने देंगे। जिया हो ने कुछ नहीं कहा। उसके बाद तीनों कबीले के नेताओं ने विदाई दी और चले गए। जैसे ही वे गवर्नर की जागीर से बाहर निकले, उनके हाव भाव तुरंत बेहद भद्दे हो गए। इसी तरह गवर्नर की जागीर के अंदर शियाहो की आँखों में एक ठंडी रोशनी चमक उठी। इसे लेकर वह बेहद नाखुश थे। दुनिया में दितियान ने कैसे स्थिति को उलटने का प्रबंधन किया? पर्पल मून इम्मोर्टल सम्राट इसकी जाँच करने के लिए इतनी दूर यहाँ क्यों आएगा? क्या यह वास्तव में भारी जनमत के कारण है? साथ ही पर्पल मून इम्मोर्टल सम्राट द्वारा पूछे गए प्रश्न सीधे और सटीक थे। यह पूछने पर कि क्या उन्होंने दी तियान को पाँच राज्यपालों के समकक्ष पद की पेशकश करने के लिए महल के स्वामी के निर्देश का पूरी तरह से पालन किया। ऐसा होने के लिए छाया के भीतर कुछ पकना चाहिए। लोकप्रियता के मामले में सम्राट मंडप अधिक से अधिक बढ़ रहा था। इसके फिर से खुलने के बाद तीन कुलीन कुलों ने अब लापरवाही से काम करने की हिम्मत नहीं की। अभी वे एक तूफ़ान के केंद्र में थे और राज्यपाल की जागीर देर करती रही, अपने माथतों को रिहा करने से इनकार करती रही। वे और अधिक परेशानी खड़ी करने की हिम्मत कैसे करेंगे? कई दिनों के बाद ही गवर्नर जिया हो ने लिफायर पैलेस का दौरा किया और यह सुनिश्चित किया कि लिफायर एम्पायरियन अब और आगे नहीं बढ़ेगा। क्या उसने अंतः गुप्त रूप से कैदियों को रिहा कर दिया? इस मामले ने दूसरों का ध्यान आकर्षित नहीं किया। सम्राट मंडप ने भी कोई शोर शराबा नहीं किया, मानो वे इसे पहले ही भूल चुके हों।
सम्राट मंडप स्वाभाविक रूप से समझ गया कि यह उनके लिए सबसे अच्छा होगा यदि वे शांति और शांति से विकास करना जारी रख सकें। इसके अलावा, इस मामले के बाद सम्राट मंडप का और विस्तार हुआ और कई अतिथि बुज़ुर्गों की भर्ती हुई। वास्तव में, उन्होंने प्रतिभाओं की भर्ती के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। दितियान और मोफी का मानना था कि जब तक उनका विकास इस गति से जारी रहेगा, देरसवे उन्हें इतनी सारी प्रतिभाओं को पोषित करके पुरस्कृत किया जाएगा। दितियान के लिए इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि वह अस्थायी रूप से कम कमाता था। वह जो चाहता था वह संक्षिप्त लाभ नहीं था। उनकी जगहें भविष्य में बहुत आगे थीं। इसलिए दितियान एक बार फिर ब्यूटी जियो का दौरा करने के लिए दक्षिणी शहर क्षेत्रों में गए। वह इस समय तक धन्यवाद व्यक्त करने के लिए आया था। वह स्वाभाविक रूप से यह नहीं मानेगा कि लाइफेयर एम्पायर की ओर से एक सेवारत महिला सिर्फ़ उसके लिए केंद्रीय शहर क्षेत्रों की यात्रा करने के लिए इतनी स्वतंत्र होगी। ज़ाहिर है, कोई छाया में उसकी मदद कर रहा था। ब्यूटी जियो का इंतज़ार करते हुए डितियान को एक खूबसूरत दिखने वाले कमरे में लाया गया। कुछ समय बाद एक आश्चर्यजनक रूप से आकर्षक आकृति कमरे में आई। यह स्वाभाविक रूप से दक्षिणी गवर्नर ब्यूटी जियो के अलावा कोई नहीं था। इस समय उसने अपने शरीर के चारों ओर केवल एक स्नान वस्त्र लपेटा हुआ था, जो उसकी जुड़वां चोटियों के दृश्य को बाधित कर रहा था, जिससे कई लोग कल्पना कर सकते थे। हालाँकि उसके स्नान वस्त्रों को एक साथ जोड़ने वाली एक साधारण गांठ थी। वह नंगे पाव थी और कोई संयम नहीं दिखाया। दितियान की प्रशंसा के लिए स्वतंत्र रूप से अपने सुंदर पैरों को प्रकट कर रही थी। ज़ाहिर है, उसने अभी अभी नहाना खत्म किया है। ब्यूटी जियो ने एक प्राकृतिक खुशबू बिखेरी, उसके थोड़े गीले लंबे बाल उसके कंधों के चारों ओर लिपटे हुए थे और उसकी आकर्षक मुस्कान वास्तव में चरम पर मंत्रमुग्ध कर देने वाली थी। दितियान को पहले से ही पसीना आ रहा था। वह फिर बोला, क्या आप चाहते हैं कि मैं बाद में फिर से आऊँ? आप पहले ही मेरी वर्तमान स्थिति देख चुके हैं, बाद में फिर से आने का क्या मतलब है? दितियान को घूरते हुए ब्यूटी जियो खिलखिला उठी। क्यों? क्या आपके सम्राट मंडप की सभी परेशानियाँ समाप्त हो गई हैं? हम मैं यहाँ विशेष रूप से आपको धन्यवाद देने आया हूँ, दितियान ने सिर हिलाया। ओह, आप मुझे कैसे धन्यवाद देना चाहते हैं? तुम मेरे कपड़े बदलने में मेरी मदद क्यों नहीं करते? ब्यूटी जियो मुस्कुराई। दितियान ने उत्तर दिया, ब्यूटी जियो, क्या आप नहीं जानती कि आप जिस तरह से अभी हैं, उससे आप लोगों को अपराध करने के लिए प्रेरित करेंगी? ओह, मैं वास्तव में देखना चाहता हूँ कि आप अपराध कैसे करेंगे। ब्यूटी जियो की मुस्कान और भी आकर्षक हो गई। जब तक ब्यूटी जियो तैयार है, मैं स्पष्ट हूँ कि मुझे कोई नुकसान नहीं होगा। दितियान धीरे धीरे आगे बढ़ा। ब्यूटी जियो ने हँसते हुए कहा, अभी भी वही स्थितियाँ हैं। पहले मेरे लिए अपना मुखौटा हटाओ। यदि नहीं तो मुझे पता भी नहीं चलेगा कि तुम कैसी दिखती हो और तुम मुझे पहले ही नग्न देख चुके होते। मुझे तब बहुत अधिक नुकसान उठाना पड़ेगा। चलो इसके बारे में भूल जाते हैं, दितियान ने अपना सिर हिला दिया। सौंदर्य इस बार मेरे व्यवसाय के संबंध में परेशानी हल हो गई है। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको भविष्य में आपके लिए कुछ भी करने की आवश्यकता है तो आप सीधे मुझे एक संदेश भेज सकते हैं।
यह मेरा मैसेजिंग क्रिस्टल है। ब्यूटी जियो हँसी और अपनी अमर भावना का एक कतरा अंदर भेज दिया। उसके बाद उसने अपना मैसेजिंग क्रिस्टल निकाला और डितियान ने भी उसके अंदर अपनी अमर भावना छोड़ दी। मैं पहले विदा लूँगा। अगर मैं आपको देखता रहूँगा तो शायद मैं खुद को नियंत्रित नहीं कर पाऊँगा। दितियान हंसे। इसके बाद वह मुड़ा और चला गया। ब्यूटी जियो की मुस्कान और भी आकर्षक हो गई, वह पहले कभी किसी से इतनी दिलचस्प नहीं मिली। यह बंदा वह वास्तव में कैसा दिखता था? उत्तरी शहर क्षेत्रों के आदित्य, मध्य शहर क्षेत्रों के दितियान। उनके दोनों नामों में चरित्र तियान है। बहुत दिलचस्प। इससे पहले मैं केवल आदित्य में दिलचस्पी रखता था, लेकिन अभी वह आदमी इतना लो प्रोफ़ाइल है कि यह डरावना है। यह सोचने के लिए कि दितियान जैसा व्यक्ति जिया हो के केंद्रीय शहर क्षेत्रों में दिखाई देगा। इस लिफायर सिटी में स्थिति निश्चित रूप से भविष्य में बेहद दिलचस्प होने वाली है। ब्यूटी जियो ने अनजाने में आदित्य और दितियान की तुलना करते हुए खुद से बुदबुदाया। आदित्य अपने असाधारण युद्ध कौशल के कारण प्रसिद्ध थे, जो जियालन सम्राट पैलेस में अपना वध करने में सक्षम थे और कई शिखरचरण के अमर सम्राटों के खिलाफ लड़े थे। दितियान के रूप में वह संरचनाओं और हथियारों के निर्माण में अपनी क्षमताओं के कारण प्रसिद्ध था। वह आसानी से उच्च श्रेणी के सम्राट श्रेणी के हथियार बनाने में सक्षम था। इन दोनों में से कौन ज़्यादा दिलचस्प होगा? इस आपदा के बाद सम्राट मंडप पूरी तरह से पुनर्जीवित हो गया। उनकी लोकप्रियता छत के माध्यम से बढ़ी और डितियान की प्रसिद्धि गवर्नर की जागीर के बारे में अफवाहों के कारण और भी बढ़ गई। इस समय लिफायर सिटी में ऐसा कोई नहीं था जो सम्राट मंडप के बारे में नहीं जानता हो। जैसे जैसे समय बीतता गया, सम्राट मंडप का विकास भी मज़बूत और मज़बूत होता गया। केंद्रीय शहर क्षेत्रों के सभी लोगों ने भविष्यवाणी की थी कि जल्द ही एक और नई सर्वोच्च शक्ति का उदय होगा। इसके अलावा वे अपने लेन देन के आधार पर भरोसा करते हुए उठे और उनके समर्थन के रूप में कोई कुलीन कबीला नहीं था। इसका समर्थन करने वाला केवल एक ही व्यक्ति था, वह ग्रैंडमास्टर डी टियान थे। समय बीतता गया, सम्राट मंडप का फिर से विस्तार हुआ और अधिक से अधिक विशेषज्ञ इसमें शामिल हुए। उनका क्षेत्र दस गुना बढ़ गया और अभी जब कोई आकाश से नीचे देखता है तो वे राजसी इमारतों की पंक्तियों को देख सकते हैं जो सम्राट मंडप द्वारा नियंत्रित परिदृश्य को डॉट करते हैं। मानव प्रवाह अंतहीन था और लेन देन में भाग लेने के लिए बहुत से लोग यहाँ आए थे। माहौल बेहद जीवंत था, लेकिन जिन घटनाओं ने सबसे ज़्यादा लोगों को आकर्षित किया, वे निस्संदेह वहाँ आयोजित नीलामी थीं। वर्तमान में अनगिनत लोग रोज़ाना सम्राट मंडप में खजाने की तलाश में आते थे। आज दितियान लेन देन के मैदान से गुजर रहा था और जब उसने हलचल भरी भीड़ को देखा तो उसके चेहरे पर नकाब के नीचे एक फीकी मुस्कान थी। उन्होंने यह भी उम्मीद नहीं की थी कि विकास इतना अच्छा होगा। केवल कुछ ही दस वर्षों में सम्राट मंडप पहले ही इस पैमाने पर पहुँच चुका था। वास्तव में वह पहले से ही केंद्रीय शहर क्षेत्रों में शिखर शक्तियों द्वारा आयोजित कुछ नीलामियों के बराबर खड़ा हो सकता था। उसके व्यवसाय की लोकप्रियता हान और वेई कबीले की नीलामियों से कम नहीं थी। इन वर्षों के दौरान यह आपके और भव्य पर्यवेक्षक के लिए कठिन रहा है, दितियान ने हल्की आवाज़ में बात की। उसके बगल में एक खूबसूरत महिला चल रही थी, वह कोई और नहीं बल्कि मोजूनी थी। इन वर्षों के दौरान मुख्य संचालन मोफी द्वारा एक सहायक के रूप में मोजूनी के साथ चलाया गया। खुद के लिए उन्होंने अपना अधिकांश समय खेती और हथियार बनाने में बिताया।
वह वास्तव में प्रबंधन या संचालन में शामिल नहीं था। मुझे धन्यवाद देने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप सम्राट मंडप का समर्थन करने में पीछे नहीं हैं तो सम्राट मंडप के लिए आज इस पैमाने तक विकसित होना असंभव होगा। मोजूनी मुस्कुराया। जब उसने दीतियान को देखा तो उसकी खूबसूरत आँखों में श्रद्धा का संकेत था। वह वास्तव में उससे प्रभावित थी। अभी दितियान द्वारा गढ़े गए दैवीय हथियार केवल सीलिंग प्रकारों तक ही सीमित नहीं थे। बीच बीच में और भी अनोखे दैवीय अस्त्र शस्त्र जाली होते, ये सभी अपने सम्राट मंडप की नीलामी के संबंध में ग्राहकों की प्रत्याशा को बनाए रखते। दितियान द्वारा अतीत में निर्धारित किया गया वह नियम उच्च श्रेणी के सम्राट श्रेणी के हथियारों की समय समय पर नीलामी करने की रणनीति असाधारण रूप से प्रभावी थी। हाँ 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 मैंने सारी मेहनत आप दोनों पर छोड़ दी है, दितियान आत्ममजाक में हंसा। भूले नहीं, उन वर्षों पहले जब हमारे सम्राट मंडप को खतरे का सामना करना पड़ा और वह बंद होने वाला था, हमने वास्तव में उस स्थिति को उलट दिया जब सभी को लगा कि हम असहाय हैं। हालाँकि मुझे नहीं पता कि आपने क्या किया, लेकिन आपने एक पागल ज्वार के खिलाफ दृढ़ता से खींच लिया और हम अंत में जीवित रहने का रास्ता खोजने में सफल रहे। मुझे यकीन है कि लिफायर एम्पायरियन की सर्विंग लेडी आपके प्रयासों के कारण यहाँ आई हैं। मोजूनी हंसे। उस घटना के बाद उसके और मोफी के पास कई मेहमान थे, लेकिन वे अभी भी निश्चित नहीं थे कि डितियान ने वास्तव में क्या किया। ठीक है, तुम लोगों को मेरी बहुत अधिक प्रशंसा करना बंद कर देना चाहिए। उम्मीद करते हैं कि हमारे एम्परर पवेलियन का कारोबार और बेहतर होगा। दीतियान मुस्कुराया। द लिफायर पैलेस आजीवन दायरे के भीतर नौ विश्वमहलों में से एक था। लिफायर एम्पायरियन के तहत अभी भी नौ सम्राट थे जो प्रदेशों के प्रबंधन के साथ साथ खेती के संसाधनों को नियंत्रित करने में मदद कर रहे थे। हालाँकि लिफायर पैलेस ने भी सीधे तौर पर कुछ खेती की खानों को नियंत्रित किया। इसके अलावा जो लोग उनके नियंत्रण में थे वे सबसे महत्वपूर्ण थे, नौ सम्राटों के नियंत्रण वाले लोगों की तुलना में बहुत अधिक ग्रेड। यदि नहीं तो लिफायर एम्पायर ने उन्हें नियंत्रित करने की जहमत नहीं उठाई होती। लिफायर पैलेस के सीधे नियंत्रण में निबलसन खदान मुख्य खानों में से एक थी। लिफायर एम्पेरियन केवल उन लोगों का उपयोग करेगा जिन पर उन्होंने खदान खुलने पर संग्रह की निगरानी के लिए भरोसा किया था। निबलसन खदान लिफायर सिटी की सीमा से लगभग दस हज़ार मील दूर एक पर्वत श्रृंखला के भीतर स्थित थी। यहाँ का परिदृश्य अत्यंत जटिल था और पूरी पर्वत श्रृंखला कई सुरक्षात्मक संरचनाओं के साथ भारी पहरा दे रही थी। अगर ऐसे लोग होते जो अंदर घुसने की हिम्मत करते तो वे निश्चित रूप से बिना किसी दफन स्थान के मर जाते। केवल संरचनाओं की शक्ति ही यह सुनिश्चित करने के लिए पर्याप्त थी कि अमर सम्राट प्रवेश कर सकते हैं, लेकिन वे बाहर नहीं निकल सकते। जहाँ तक डाकुओं की बात है, यहाँ तक कि उन सर्वोच्च महान डाकुओं के लिए भी उन्होंने लापरवाही से निबलसन माइन के खिलाफ कदम उठाने की हिम्मत नहीं की। न केवल रक्षात्मक किलेबंदी बेहद मज़बूत थी, बल्कि लिफायर पैलेस से जुड़ी टेलीपोर्टेशन सरणियाँ भी थीं। इस जगह को निशाना बनाने की हिम्मत करने वाले डाकू बस मौत को दावत दे रहे थे।
साथ ही मजबूत रक्षात्मक पहलुओं के बावजूद कई अमर सम्राट भी यहाँ रक्षक के रूप में कार्य कर रहे थे। गार्ड्स का नेता वह था जिस पर लिफायर एम्पायर को पूरा भरोसा था, वह लिफायर एम्पायर की पत्नी का छोटा भाई था। पर्वत श्रृंखला में स्वाभाविक रूप से गुप्त स्थानिक द्वार भी थे जो सीधे खदान में जाते थे। निबलसन माइन के ऊपर का हवाई क्षेत्र भयानक कानून ऊर्जा के साथ बहते तारों वाले आसमान की तरह था। पूरा वातावरण एक गहरे लाल और विकीर्ण गर्मी में रंगा हुआ था। यहाँ का तापमान बहुत अधिक था और इसे बेहद खतरनाक माना जा सकता था क्योंकि केवल ऐसे पात्र जो अमर राजा या मजबूत थे, उन्हें ही यहाँ प्रवेश करने की अनुमति थी। यदि कोई हवा में खड़ा होकर नीचे की ओर देखता है तो वे कभी कभी पृथ्वी से प्रकट होने वाली काली लपटों के साथ एक विशाल गहरे लाल रंग का मैदान देख सकते हैं। वहां भी बार बार चमकने वाली रोशनी का विस्फोट होगा जो आसमान में गोली मारती है। ये सभी सम्राट रोशनी थे, यह संकेत था कि सम्राट श्रेणी के पत्थर प्रकट हुए थे। इस खदान में सम्राट के दर्जे के पत्थर सामान्य माने जाते थे। उनके प्रकट होने में कुछ भी दुर्लभ नहीं था। फिलहाल आदित्य निबलसन माइन के ऊपर एयर स्पेस में थे। निबलसन माइन जियालन मोनार्क द्वारा नियंत्रित खानों के समान नहीं थी, जहां फसल लेने के लिए हर दस साल में केवल एक बार प्रवेश किया जा सकता था। यह खदान हर साल एक बार खोली जाती थी क्योंकि इसके भीतर के संसाधन बहुत मूल्यवान थे। वार्षिक फसल का अत्यधिक भयानक मूल्य था और कोई गलती नहीं होने दी गई थी। इसलिए आदित्य को लिफायर पैलेस में हर दस साल में एक बार होने वाले श्रद्धांजलि संग्रह को याद करने की चिंता करने की जरूरत नहीं है, भले ही वह यहाँ आए हों। वास्तव में इन दस वर्षों के दौरान तीन उपराज्यपालों को मारने के लिए लौहरक्त तरीकों का उपयोग करने के अलावा वह अन्य सभी पहलुओं में बेहद कम प्रोफाइल वाले थे। यहाँ तक कि लोग यह भी कह रहे थे कि वह पिछले गवर्नरों की तरह ही थे, औसत दर्जे के थे और केवल अपने कार्यकाल को शांति से जीना चाहते थे क्योंकि वह नहीं चाहते थे कि जियालन कबीले उनके लिए परेशानी खड़ी करें। यही कारण था कि वह लगातार अपने गवर्नर की जागीर के भीतर बंद कमरे में रहते थे। वास्तव में उन्होंने इन दस वर्षों के दौरान अपना अधिकांश समय और प्रयास अपनी खेती पर खर्च किया, लेकिन यह पूरी तरह से सच नहीं था कि उन्होंने अपना सारा समय बंद कमरे में बिताया। वह अक्सर खुद को तरोताजा करने के लिए निकल जाते थे। ठीक यही कारण था कि वह आज यहाँ था। वह निबलसन माइन में प्रवेश करना चाहता था क्योंकि आज उद्घाटन का दिन था। स्वाभाविक रूप से वह अपनी असली पहचान के साथ यहाँ नहीं आया था, वह झूठी पहचान का उपयोग कर रहा था। अभी वह खदान के ऊपर हवाई क्षेत्र में टहल रहा था। जब भी वह सम्राट प्रकाश के फटने को देखता तो वह सम्राट रैंक वाले पत्थरों को जब्त करने के लिए वहां तेजी से दौड़ता। उनका पूरा अस्तित्व एक बेहद ठंडी आभा बिखेर रहा था। महज इस वक्त आदित्य को कुछ महसूस हुआ। उसने अपना सिर झुकाया और एक दिशा में देखा तो देखा कि प्रकाश की एक चमकीली किरण आकाश में उड़ रही है। जैसे ही वह क्षेत्र में पहुंचा, आदित्य की आंखें चमक उठीं और अविश्वसनीय गति के साथ अंतरिक्ष के माध्यम से गोली मार दी। प्रकाश की किरण गहरे लाल रंग की थी, लेकिन वह बेहद चमकदार थी। आगे वह गहरे लाल पत्थर का एक टुकड़ा देख सकता था जो स्वर्ग और पृथ्वी के सार को अवशोषित कर रहा था। यह प्रकाश के स्रोत के अलावा और कोई नहीं था जिसे उसने पहले देखा था। इससे निकलने वाली भयानक रोशनी की शक्ति सब कुछ नष्ट करने के लिए पर्याप्त थी, नरक से बहने वाली ऊर्जा धाराओं के समान।
अधिक से अधिक विशेषज्ञ इस दिशा की ओर बढ़े, लेकिन वे सभी इससे सम्मानजनक दूरी बनाए रखते थे क्योंकि कोई भी इसके पास जाने की हिम्मत नहीं करता था। जो पहले पत्थर के पास पहुँचे, वे सब धूल में मिल गए। बूम, एक शक्तिशाली अमर सम्राट बाहर निकला, विनाश के क्षेत्र की ओर बढ़ रहा था जहाँ गहरे लाल रंग का पत्थर केंद्र में पड़ा था। एक अविनाशी चट्टान के समान उसके शरीर में कानून ऊर्जा का एक अत्याचारी विस्फोट छा गया। सम्राट प्रकाश आकाश से निरंतर झरता रहा। वह आत्मविश्वास से लबरेज हो गया और पत्थर के और करीब चला गया। प्रकाश की एक चमक के साथ पत्थर से गहरे लाल रंग की चमक उसके कानूनों के अविनाशी शरीर के खिलाफ चमक उठी। एक गहरे लाल रंग के फूल की छाप का एक अजीब प्रक्षेपण तुरंत उसके शरीर के माध्यम से चुभता हुआ दिखाई दिया। वह अमर सम्राट दर्द से कराह उठा और पीछे हटना चाहता था, लेकिन उसके पास अब भी बचने का मौका कैसे हो सकता था? गहरे लाल रंग की चमक से उत्पन्न लपटों ने तुरंत उसे घेर लिया। देखते ही देखते काला धुआँ हवा में उठ गया। अमर सम्राट का शरीर पहले ही पूरी तरह से गायब हो चुका था। किसी के पास जाने की हिम्मत नहीं हुई। वे सब उस गहरे लाल पत्थर को ऐसे घूर रहे थे जैसे वह कोई शैतान हो। आदित्य का भी चेहरा सदमे से भरा हुआ था। क्या यह सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में एक सर्वोच्च खदान थी? कई असामान्य खजाने कभी कभार पैदा होते, इतने भयानक कि इससे लोगों को निराशा होती। एक अमर सम्राट विशेषज्ञ जिसने अनगिनत वर्षों तक साधना की है, वास्तव में उसकी तुलना एक पत्थर से भी नहीं की जा सकती। वह इतनी आसानी से नष्ट हो गया। यह एक साम्राज्यवादी पत्थर होना चाहिए, बगल में कोई बोला जैसे उसका दिल तेजी से धड़क रहा था। आदित्य की निगाह गर्मी से भर गई। उसे वह अवश्य प्राप्त करना था। हालाँकि यह भयानक खजाना स्पष्ट रूप से गर्मी से इंटरस्पेशियल रिंगों को भी पिघला देगा। वह इसे कैसे प्राप्त कर सकता था? एक विशेषज्ञ था जिसने पत्थर को दूर ले जाने के लिए कानून की ऊर्जा को एक लेप के रूप में उपयोग करना चाहते हुए ताड़ की छाप को नष्ट कर दिया। हालाँकि पत्थर के पास जाते ही हथेली की छाप तुरंत नष्ट हो गई। अपनी इच्छा के इरादे से सर्वोच्च सम्राट पत्थर के चारों ओर विनाश के लाल क्षेत्र की ओर बढ़ते हुए आदित्य से स्थानिक ऊर्जा निकली। वह पत्थर को उसके परिवेश से अलग करना चाहता था, लेकिन जैसे ही उसकी स्थानिक ऊर्जा पत्थर के संपर्क में आई, वह भी सीधे बिखर गई। अधिक से अधिक विशेषज्ञ खदान के ऊपर हवाई क्षेत्र में एकत्रित हुए। ये लोग निबलसन माइन के गार्ड थे और वे सभी गहरे लाल रंग के कवच में थे, जो बेहद भव्य दिखाई दे रहे थे। अमर सम्राट थे जिनकी आँखों में भयानक रोशनी थी। क्या हमें बाहर को सूचित करना चाहिए, किसी ने पूछा। आइए पहले एम्पायरियन स्टोन प्राप्त करने का प्रयास करें। यदि हम ऐसा करने में असमर्थ हैं तो महल के स्वामी को सूचित करने में देर नहीं होगी। मुख्य व्यक्ति के चेहरे पर तेज अभिव्यक्ति थी। उसने विनाश के भयानक क्षेत्र को देखा जो सर्वनाश के समान प्रतीत हो रहा था। पत्थर के चारों ओर के क्षेत्र से लाल रंग का प्रकाश लगातार फैलता गया, जिससे सब कुछ क्षत विक्षत हो गया। इस तरह के पत्थर को प्राप्त करना बेहद कठिन था। केवल लिफायर एम्पायरियन के स्तर पर मौजूद लोगों के पास ही ऐसे साधना संसाधनों का आनंद लेने की योग्यता होगी। उन जैसे लोगों के लिए तो वे यह भी नहीं बता सकते थे कि इस पत्थर की ग्रेड क्या है। आदित्य आगे देखता रहा। पूरा परिवेश एक गहरे लाल नरक में बदल गया था, जिसमें लाल तरल बह रहा था, जिससे खदान में जंग लग गई थी।
यदि वह अपना सिर नीचा करके देखता तो चारों ओर रक्त का एक समुद्र जैसा दिखाई देने लगता था, जो विनाश की भयानक आभा बिखेरता था। ऐसा लगता है कि पत्थर के आसपास का क्षेत्र लंबे समय से झुलसा और जला हुआ है, आदित्य ने बुदबुदाया। उसने फिर पूछा, क्या यह एम्पायरियन पत्थर हाल ही में खोजा गया है? इससे निकलने वाली ऊर्जा इससे पहले कैसे अनदेखी हो सकती है? साम्राज्य के पत्थरों को बनने से पहले अद्वितीय परिस्थितियों की आवश्यकता होती है। यदि हम उनकी तुलना मनुष्यों से करते हैं तो यह सम्राट के दायरे से अगले स्तर तक पहुँचने के समान है। चूँकि पत्थर साम्राज्य रैंक से टूट गया था, इसलिए इसने विनाश की ऐसी भयानक आभा फैला दी। पहले की तरह यह सबसे अधिक संभावना है कि अभी तक इसका विकास पूरा नहीं हुआ है। किनारे पर एक अमर सम्राट ने समझाया, उसकी आँखें आगे देख रही थीं। यही कारण होना चाहिए कि कई सर्वोच्च पात्रों ने एक शॉट में खदान में सब कुछ खोदने से इनकार कर दिया। इसके बजाय धीरे धीरे आगे बढ़ने का विकल्प चुना। आदित्य की आँखें चमक उठीं। खदान के पत्थर आकाश और पृथ्वी के सार को अवशोषित करने में सक्षम हैं और वे धीरे धीरे विकसित होंगे। वास्तव में कितना चमत्कारिक है। उस स्थिति में इस पत्थर का हमारे साथ कोई भाग्य नहीं होना चाहिए, है ना? आदित्य ने धीमी आवाज में पूछा। इस साम्राज्य रैंक वाले पत्थर द्वारा किए गए हमले बहुत शक्तिशाली हैं। कोई अमर सम्राट इसे दूर नहीं कर सकता। बगल के एक विशेषज्ञ ने सिर हिलाया। आदित्य ने कुछ नहीं कहा। उसने एक स्थान पाया और अपनी अमर भावना को बाहर की ओर फैलाते हुए बैठ गया। चुपचाप एम्पायरियन स्टोन से निकलने वाली ऊर्जा पर विचार कर रहा था। उसने इसे लेने की कोशिश नहीं की, हालाँकि उसकी ताकत असाधारण थी। आदित्य को नहीं लगा कि उसकी शक्ति यहाँ के सभी अमर सम्राटों की तुलना में अधिक मजबूत होगी। ऐसी विनाशकारी शक्ति कुछ ऐसी थी जिसके साथ वह अभी भी संपर्क में नहीं आ सकता था। उन्होंने चुपचाप चमत्कारिक ऊर्जा पर बहुत लंबे समय तक विचार किया। एक साल बीत जाने के बाद भी लिफायर एम्पायरियन यहाँ दिखाई नहीं दिया, जिससे एम्पायरियन स्टोन को अपनी चौंकाने वाली आभा को उजागर करने की अनुमति मिली। एक साम्राज्य के लिए उसके नियंत्रण में बहुत से स्थान थे। यहाँ तक कि जब ऐसा कोई विशेष पत्थर प्रकट हुआ तो यह उसके व्यक्तिगत रूप से आने का वारंट देने के लिए पर्याप्त नहीं था। अगर ऐसा होता तो क्या वह बहुत व्यस्त नहीं होता और उसके पास खुद को साधने के लिए समय नहीं होता? हालाँकि साम्राज्य के पत्थर दुर्लभ थे, फिर भी वे कभी कभार ही दिखाई देते थे। जब तक लिफायर एम्पायर को इसके बारे में पता था, वह इसे रिकॉर्ड करने के लिए किसी को बुलाएगा और भविष्य में एम्पायरियन पत्थरों का एक बैच लेने के लिए आएगा। अंतः जाने से पहले आदित्य कई वर्षों तक निबलसन माइन में रहे। हालाँकि वह अपनी फसल का केवल दस परसेंट ही ले सकता था, फिर भी इसे काफी भाग्यशाली माना जाता था। स्वाभाविक रूप से इसकी तुलना डितियान द्वारा प्राप्त संसाधनों की मात्रा से नहीं की जा सकती। खानों की खुदाई करके एक एक करके पत्थरों को उठाना पड़ता था और यहाँ तक कि जानलेवा खतरे का भी सामना करना पड़ सकता था। इसकी तुलना एक ग्रैंडमास्टर द्वारा संरचनाओं और हथियारों के निर्माण में चलाए जा रहे एक स्थिर व्यवसाय से कैसे की जा सकती है?
हालाँकि आदित्य के लिए महत्वपूर्ण बात खुदाई नहीं थी, बल्कि खुद को संयमित करना और अधिक अनुभव प्राप्त करना था। वह चुपचाप उत्तरी गवर्नर की जागीर में लौट आया। दसियों वर्षों से उजाड़ पड़ी यह जागीर हमेशा की तरह शांत थी। यह एक गैरमौजूद इकाई की तरह महसूस हुआ और उत्तरी शहर क्षेत्रों में कई प्रमुख शक्तियों द्वारा इसे धीरे धीरे उपेक्षित और अवहेलना किया गया। उत्तरी गवर्नर की जागीर का प्रभाव और अधिकार बहुत कमज़ोर था, इतना कमज़ोर कि कुछ छोटी शक्तियों ने भी श्रद्धांजलि संग्रह का पालन करने से इनकार कर दिया। यहाँ तक कि जब वे व्यक्तिगत रूप से विभिन्न शक्तियों के दरवाजे पर दस्तक देने गए तो उनके लिए कोई श्रद्धांजलि एकत्र करना भी मुश्किल था। स्वाभाविक रूप से राज्यपाल की जागीर का नाम रह गया, लेकिन वास्तव में इसकी कोई प्रतिष्ठा नहीं रह गई थी। अभी हर दस साल में एक बार होने वाला श्रद्धांजलि संग्रह दिवस फिर से आ गया। हालाँकि राज्यपाल की जागीर पूरी तरह से खाली थी, कोई भी श्रद्धांजलि देने की पहल करने नहीं आया। यह इतना शांत था कि माहौल तनावपूर्ण लग रहा था। हालाँकि राज्यपाल की जागीर के लोग लंबे समय से इसके अभ्यस्त हो चुके थे। अभी गवर्नर मैनर के फ़ाइल रूम में आदित्य ने चुपचाप कुछ स्क्रॉल पढ़े। उसके बाद उसने अपने बगल में बटलर, साथ ही सेवा करने वाली लड़कियों और दुष्ट सम्राट को देखा। इन सभी को सुलझा लिया जाना चाहिए था। कोई गलती नहीं है, ठीक है, आदित्य ने पूछा। गलतियाँ नहीं हैं। इन वर्षों के दौरान साहब के आदेश के अनुसार हमने अंधेरे में जाँच पड़ताल की। क्योंकि विभिन्न प्रमुख शक्तियाँ अब हमारे गवर्नर की जागीर के प्रति कोई युद्ध नहीं महसूस करती हैं। उनके कार्य अधिक से अधिक दुस्साहसी हो गए और हर जगह छेद हो गए क्योंकि वे ठीक से कवर करने में विफल रहे। यही कारण है कि हम प्राचीन नदी नीलामी घर की हर चीज़ की आसानी से जाँच कर सकते हैं। बटलर ने जवाब दिया, ऐसा नहीं है कि वे हमसे सावधान नहीं हैं। अधिक सटीक रूप से वे हमारे गवर्नर की जागीर के अस्तित्व की पूरी तरह से अवहेलना करते हैं। हालाँकि बटलर का दिल उस खूबसूरत चेहरे को देखकर कांपने के अलावा नहीं कर सका। इन वर्षों के दौरान आदित्य के साथ बातचीत करना उनके लिए बहुत दुर्लभ था। यह नया गवर्नर जिसने पदभार संभाला, उस समय के अलावा जब उसने तत्कालीन तीन उपराज्यपालों को मारने के लिए लौहरक्त तरीकों का इस्तेमाल किया, आदित्य के लिए उनकी दृष्टि में दिखना बहुत दुर्लभ था। लेकिन हर बार आदित्य ने दिखाया, उसने एक तीव्र दबाव दिया और बटलर हमेशा अतीत में तीन उपराज्यपालों की मृत्यु को स्पष्ट रूप से याद करेगा। इस तरह के चरित्र ने वास्तव में इतने सालों तक एक लो प्रोफ़ाइल रखा और साथ ही साथ उन्होंने लोगों को विभिन्न प्रमुख शक्तियों के काले कामों और वर्तमान निवल मूल्य के बारे में जानकारी इकट्ठा करने का आदेश दिया। जिस क्षण उसने अभिनय किया, जिस क्षण वह फूट पड़ा, वह किस प्रकार की स्थिति होगी? बटलर ने जब यह कल्पना की तो वह कांप उठा। सबसे अधिक संभावना है, ऐसे कई लोग होंगे जो जल्द ही दुर्भाग्यशाली होंगे। वे रक्त को अपने संबंधित क्षेत्रों को लाल रंग में रंगते हुए भी देख सकते हैं। प्राचीन नदी नीलामी हाउस की बात आती है तो कमियाँ सबसे स्पष्ट होती हैं। दुष्ट सम्राट, यदि हम उनका उपयोग अपनी शक्ति दिखाने के लिए करते हैं तो आप क्या कहते हैं?
आदित्य की आवाज़ धीमी थी, जैसे वह कोई महत्वहीन बात कह रहा हो। यह सुनते ही बटलर का दिल और भी ज़ोर से धड़क उठा। वह धीमी आवाज़ में बोला, गवर्नर, प्राचीन नदी नीलामी हॉल के पीछे की प्रमुख शक्ति बहुत भयानक है, उनके असली मालिक जियालन कबीले भी हो सकते हैं। क्या मैंने आपसे एक सवाल पूछा? आदित्य की नज़र बटलर पर पड़ी, जिससे वह डर के मारे कांपने लगा। शरीर काँप रहा था, वह चुप रहा और कुछ कहने का साहस न कर सका। अगर हम प्राचीन नदी नीलामी घर के खिलाफ कार्रवाई करते हैं तो हम वास्तव में खुद को कुछ परेशानी से बचा सकते हैं। दूसरी शक्तियाँ भी इसे देख सकेंगी और हमें एक एक करके छोटी शक्तियों के खिलाफ कार्रवाई करने में समय बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है। दुष्ट सम्राट ने आदित्य की बात से सहमत होते हुए हल्के से सिर हिलाया। वाइस गवर्नर जूली को अपने आदमियों को इकट्ठा करने और बाहर जाने के लिए बुलाओ, आदित्य शांति से बोला। बेचारे बटलर का दिल और भी थर्रा उठा, क्या सच में एक्टिंग करने वाले थे आदित्य? सही, दुष्ट सम्राट ने और कुछ नहीं कहा और विदा होते ही मुड़ गया। प्राचीन नदी नीलामी घर उत्तरी शहर क्षेत्रों में स्थित एक बहुत बड़ा नीलामी घर है। यह नीलामी घर पहले से ही परिपक्व विकास में था। इलाके में कई लेन देन की इमारतें थीं और हर दिन बड़ी संख्या में लोग यहाँ व्यापार करने आते थे। देखो, राज्यपाल की जागीर के लोग यहाँ फिर से हैं। इस समय किसी ने उस दिशा में देखा जहाँ राज्यपाल की जागीर की वर्दी पहने विशेषज्ञों के एक समूह को आगे बढ़ते देखा जा सकता था। मैं लगभग भूल गया हूँ कि श्रद्धांजलि संग्रह दिवस यहाँ है। गवर्नर की जागीर के ये लोग आमतौर पर इतने बेकार होते हैं, लेकिन जब श्रद्धांजलि संग्रह दिवस की बात आती है तो वे वास्तव में इतना प्रयास करते हैं। कोई हंसा। ठीक है, उनके पास केवल इतनी ही क्षमताएँ हैं। यहाँ तक कि उनके गवर्नर आदित्य भी अब लो प्रोफ़ाइल रखते हैं, बाकी लोग क्या करें? आदित्य वर्षों पहले उस आत्मा की सुई से काटे जाने से डर गया होगा। भीड़ अपने आप में बुदबुदाई। जैसे ही वे बोल रहे थे, वाइस गवर्नर शूली अपने आदमियों को लेकर आए और आए। उनकी आँखें ठंडक से चमक उठीं और जल्द ही लेन देन के मंडप के सामने पहुँच गईं। इस मंडप का मालिक जूली को देखकर मुस्कुराया, उसके बाद उसकी निगाह दूसरी दिशाओं में चली गई, पूरी तरह से जूली की अवहेलना करते हुए उसे हवा की तरह माना। जूली ने मंडप में प्रवेश किया और शांति से बोला, गवर्नर की जागीर यहाँ श्रद्धांजलि लेने के लिए है। वाइस गवर्नर जू, हमने अभी तक पूरी तरह से तैयारी नहीं की है। क्या आप हमें संसाधनों को इकट्ठा करने के लिए कुछ समय दे सकते हैं और पहले इकट्ठा करने के लिए अस्थायी रूप से प्राचीन नदी नीलामी घर में जा सकते हैं? इस लेन देन मंडप के मालिक मुस्कुराए। यह सुनकर आसपास के कई लोग अपनी हँसी रोक रहे थे। जाओ और पहले प्राचीन नदी नीलामी घर से इकट्ठा करो। राज्यपाल की जागीर ने कभी ऐसा करने का साहस कब किया? इतने सालों में उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया था। यह कसौटी है। अतीत में आपके लेन देन मंडप को चतुर्थ श्रेणी की शक्ति के रूप में वर्गीकृत किया गया था, लेकिन हाल ही में आप सभी का विस्तार हो रहा है और अब इसे तृतीय श्रेणी की शक्ति माना जा सकता है।
श्रद्धांजलि संग्रह मानकों के अनुसार आपको तुरंत कर का भुगतान करना होगा। बॉस के सामने रखते ही जूली ने कागज का एक टुकड़ा निकाला। बॉस की निगाहें जम गईं, उनकी मुस्कान भी सख्त हो गई। उसने अपना सिर नीचे किया और उसे श्रद्धांजलि देने के लिए नोटिस देखा। तीसरी श्रेणी और चौथी श्रेणी की शक्ति के श्रद्धांजलि संग्रह के बीच का अंतर संख्या के संदर्भ में लगभग दस गुना था। उपराज्यपाल जू, इसका क्या अर्थ है? मंडप के मालिक के चेहरे के भाव ठंडे पड़ गए, वह बेहद दुखी था। तुरंत भुगतान करें, जूली को शब्दों को बर्बाद करने की परवाह नहीं थी। वह सीधे बर्फ के स्वर में बोला, पिछले दस वर्षों के दौरान मेरे लेन देन मंडप को बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा है, लेकिन मैंने राज्यपाल के मनोर को कभी भी परेशान नहीं किया है, क्योंकि हमने इसे स्वयं संभाला है। हमारे व्यवसाय का पैमाना भी नहीं बदला। वाइस गवर्नर जो हमें अचानक तीसरे स्तर की शक्ति के रूप में वर्गीकृत क्यों करना चाहते हैं? क्या यह कुछ हद तक अनुचित नहीं है? बॉस ठंडेपन से बोला। जूली ने अपना हाथ लहराया और उनके माथतों ने सीधे बॉस को घेरते हुए आगे कदम बढ़ाया। बॉस के हाव भाव तुरंत ही बेहद भद्दे हो गए। जूली ने एक हिमाच्छादित स्वर के साथ जारी रखा, मैं आपको समय के लायक अगरबत्ती दूंगा। यदि आप अभी भी अपने हिस्से की श्रद्धांजलि देने से इनकार करते हैं तो हम इस पूरे लेन देन मंडप को सील कर देंगे। आप उस बॉस ने गुस्से में जूली की ओर इशारा किया। वह कितना क्रोधित था, उसके कारण उसका शरीर कांप रहा था। यह जूली स्पष्ट रूप से यहां तैयार होकर आया था। क्या राज्यपाल की जागीर उनका प्रभुत्व स्थापित करने के लिए उसका उपयोग करने की योजना बना रही थी? उनकी निगाहें उनके लेन देन मंडप के पास विभिन्न प्रमुख शक्तियों पर टिकी थीं। इस वक्त कई लोगों को लगा कि कुछ अजीब चल रहा है। जूली के अलावा अन्य दो वाइस गवर्नर दो अन्य लेन देन मंडपों में भी यही काम कर रहे थे, मांग कर रहे थे कि वे श्रद्धांजलि अर्पित करें। कई विशेषज्ञ स्थिति को देखते हुए तेजी से आगे बढ़ते हैं। जरूर कुछ अजीब चल रहा था। इन लेन देन मंडपों के ठीक सामने प्राचीन नदी नीलामी घर था। मनुष्यों की धाराएं आईं और चली गईं और वातावरण बहुत ही जीवंत था। इस समय नीलामी घर के कई लोग रुचि के साथ स्थिति को देखते हुए भीड़ में आ गए। राज्यपाल की जागीर में क्या चल रहा था? लगता है कुछ बड़ा होने वाला है। केवल एक अमर सम्राट को प्राचीन नदी नीलामी घर से बाहर निकलते देखने के लिए। वह अपने साथ कुछ अधीनस्थों को लाया और पूछने से पहले इधर उधर देखा, क्या चल रहा है। बूढ़ा वह राज्यपाल की जागीर के ये लोग वास्तव में हमें एक उच्च स्तरीय शक्ति के रूप में वर्गीकृत करना चाहते हैं। हमें दस गुना अधिक श्रद्धांजलि देनी होगी, मंडप के एक अधिकारी ने उस अमर सम्राट से बात की। वाइस गवर्नर जू, ये लेन देन मंडप केवल इसलिए मौजूद हैं क्योंकि वे मेरे प्राचीन नदी नीलामी घर पर निर्भर हैं। अगर तुम सब इतना बड़ा हंगामा करोगे तो निसंदेह मेरे नीलामी घर के कारोबार पर असर पड़ेगा, वह बूढ़ा उदास स्वर में बोला। जूली ने अपनी निगाहें घुमाई और कुछ नहीं कहा। और इस समय विशेषज्ञों के एक समूह ने हवा के माध्यम से उड़ान भरी क्योंकि बिजली के फटने से क्षेत्र में बाढ़ आ गई। मुख्य व्यक्ति वास्तव में दुष्ट सम्राट के अलावा कोई नहीं था। राज्यपाल की जागीर की वर्दी पहने विशेषज्ञों के समूह को देखकर इस समय हर कोई निश्चित रूप से कह सकता था कि कुछ बड़ा होने वाला है।
क्या राज्यपाल की जागीर आज प्राचीन नदी नीलामी हाउस से निपटने की योजना बना रही थी? राज्यपाल की जागीर का इससे क्या मतलब है? जैसे ही वह रुखेपन से बोला, बूढ़े की निगाहें ठंडी हो गईं। क्या ऐसा हो सकता है कि वे वास्तव में उसके नीलामी घर के खिलाफ कदम उठाने की योजना बना रहे थे? इस समय दुष्ट सम्राट मानव रूप में था। वह बाहर निकला और ओल्ड ही की ओर बढ़ा। आज श्रद्धांजलि संग्रह की अवधि है। कुछ महीने बाद गवर्नर किन इसे पास करने के लिए लिफायर पैलेस जाएँगे। हम स्वाभाविक रूप से यहाँ हैं जो आपको भुगतान करना चाहिए। श्रद्धांजलि एकत्रित करना, बूढ़ा वह ठंडा हंसा। उसने दुष्ट सम्राट को देखा। गवर्नर की जागीर ने उत्तरी शहर क्षेत्रों के लिए कितने काम किए हैं? मेरे नीलामी घर के एक ग्राहक को मार दिया गया और उसके खजाने को लूट लिया गया, यहाँ तक कि पहले भी लोगों को परेशान करने के मामले सामने आए थे। मैंने राज्यपाल की जागीर से भी मदद मांगी है, लेकिन राज्यपाल की जागीर ने मेरे लिए कब कुछ किया? यह सही है। यह एक बात है कि राज्यपाल की जागीर हमारे मामलों के लिए चिंतित होने से इनकार करती है। आप लोग वास्तव में इतना प्रयास कर रहे हैं जब हमसे संसाधन एकत्र करने की बात आती है। साथ ही मेरे लेन देन मंडप ने हमेशा समय पर भुगतान किया है, लेकिन अभी आपके गवर्नर की जागीर ने हमें तीसरी श्रेणी की शक्ति के रूप में पुनर्वर्गीकृत किया है। इसका मतलब है कि हमें दस गुना अधिक श्रद्धांजलि देने की आवश्यकता है। आपका इससे क्या मतलब है? क्या तुम लोग जानबूझकर हमारे लिए मुश्किलें पैदा कर रहे हो? मंडप के मालिक जहाँ जूली बात कर रहे थे, अब ठंडेपन से बोले। उनके पीछे प्राचीन नदी नीलामी घर के साथ यह मालिक स्वाभाविक रूप से बेहद आश्वस्त था। यह सही है, यह मेरे स्थान के लिए भी ऐसा ही है। मैं वास्तव में जानना चाहता हूँ कि किस आधार पर राज्यपाल की जागीर हमें दस गुना अधिक कर देने के लिए मजबूर कर रही है। यहाँ तक कि लिफायर एम्पायरियन भी हमें समझेगा। दूसरे लेन देन मंडप से एक और बॉस जोर से बोला। अधिक से अधिक विशेषज्ञ यहाँ एकत्र हुए। आखिरकार ये बेहद लोकप्रिय लेन देन के मैदान थे। अब जब ऐसी घटना घटी है तो स्वाभाविक रूप से एक चेन रिएक्शन आसानी से होगा। आसपास के सभी विशेषज्ञ तमाशा देखने के लिए रुक गए। कुछ केवल एक तमाशा देख रहे थे, कुछ अन्य राज्यपाल की जागीर का मजाक उड़ा रहे थे। प्राचीन नदी नीलामी घर के किनारे खड़े थे और राज्यपाल की जागीर के दबाव का विरोध करने के लिए उनके साथ सेना में शामिल होने की योजना बना रहे थे। तुम्हें समझना। जूली ऊपर चला गया, उसकी आँखें ठंडक से टिमटिमा रही थीं। गवर्नर किन उदार रहे हैं, आपके व्यवसाय की देखभाल करने के लिए वे हमेशा कोशिश करते हैं कि जब भी वे कर सकते हैं, श्रद्धांजलि एकत्र न करें, आप सभी को छूट दी जाए। क्या प्राचीन नदी नीलामी घर ने इन दस वर्षों के दौरान एक बार भी भुगतान किया है? हालाँकि क्या आप जानते हैं कि जब श्रद्धांजलि हस्तांतरण के लिए गवर्नर किन लिफायर पैलेस में थे तो उन्हें अन्य राज्यपालों की पूछताछ के लिए खड़ा होना पड़ा और उन्हें ऐसा अकेले ही करना पड़ा। कृतघ्न अभागों के झुंड ने वास्तव में महसूस किया कि यह आपका विशेषाधिकार है।
हाँ हाँ हाँ। जूली की बातें सुनकर सभी हंसने लगे। आदित्य परोपकारी है, झांग कुआंग, एक और मंडप मालिक ज़ोर से हंसे। एक व्यक्ति जिसने अपने तीन उपराज्यपालों को दबंग तरीके से मार डाला, जब उन्होंने पदभार संभाला था, लेकिन एक लड़ाई के बाद छिपने से डर गए थे। आप वास्तव में कहते हैं कि वह परोपकारी है? तुम हँसी से मेरे दांत तोड़ रहे हो। दुष्ट सम्राट की टकटकी ठंडी हो गई क्योंकि वह बोलने वाले व्यक्ति को घूरने लगा। यह प्राचीन नदी नीलामी घर का एक युवा अमर राजा था। वह एक शक्तिशाली अमर सम्राट के पास खड़ा हो गया और वह ज़ोर से हंसा। खुलेआम महामहिम की बदनामी कर रहे हैं। नगर के नियमों के अनुसार वह किस दंड का पात्र है? उसके पूछते ही दुष्ट सम्राट हवा में खड़ा हो गया। उसे कोड़े मारे जाएँगे, पीछे किसी ने उत्तर दिया। दुष्ट सम्राट ने तब अपना हाथ लहराया, उसे पकड़ लो। बहुत से विशेषज्ञ बाहर निकले, वे सभी राज्यपाल की जागीर से निकले और विरोधियों को घेर लिया, उस अमर राजा को पकड़ने की तैयारी कर रहे थे। दिलेर जैसे ही उसका सम्राट आगे बढ़ा, उसकी आँखें ठंडी हो गईं। उनकी कर्कश आवाज़ ने सभी के दिलों को दहला दिया। वह आगे बढ़ा, जैसे कि वह अकेले अपने साथ एक हज़ार सैनिकों को रोकने का इरादा कर रहा हो, जैसा कि उसने कहा, गवर्नर की जागीर इसे किस स्थान पर मानती है? मेरे काम को इस तरह से बाधित करना, क्या राज्यपाल की जागीर को ऐसा कुछ करना चाहिए? आप हमारे राज्यपाल की जागीर को हमारे कर्तव्यों को निभाने से रोकने की हिम्मत करते हैं, ईविल सम्राट की जेडरी आँखें उसे घूर रही थीं। कितना अच्छा वाक्य है, यह कहते हुए कि हम राज्यपाल की जागीर को उनके कर्तव्यों को निभाने से रोकना चाहते हैं। इस समय नीलामी घर से कई आंकड़े बाहर चले गए। वे सभी अमर साम्राज्य के विशेषज्ञ थे। उनमें से इतने अधिक थे कि इसने भीड़ को प्रशंसा के साथ चुपचाप आह भर दी, यह सोचकर कि प्राचीन नदी नीलामी घर वास्तव में समृद्ध था और वास्तव में उत्तरी शहर के क्षेत्रों में सबसे बड़े नीलामी घरों में से एक था। उनके पास जितने अमर सम्राट थे, उनकी संख्या गवर्नर की जागीर की तुलना में कम नहीं थी। जैसे ही वे बाहर आए, शक्ति की शक्तिशाली लहरों ने चारों ओर घेर लिया, क्योंकि वे राज्यपाल की जागीर के विरोध में खड़े थे। इस बूढ़े आदमी ने इस तरह के नियम के बारे में पहले कभी नहीं सुना। यदि राज्यपाल के बारे में आकस्मिक राय रखने का मतलब है कि किसी को कोड़े मारने हैं तो मुझे आश्चर्य है कि उत्तरी शहर के क्षेत्रों में कितने लोगों को कोड़े मारे जाने चाहिए। क्या आप नहीं जानते कि वहाँ के लोग गवर्नर किन का मूल्यांकन कैसे कर रहे हैं? साथ ही, इन लोगों में से कौन से वचन झूठे हैं? अमर सम्राट साम्राज्य के चरम मंच पर एक बूढ़ा व्यक्ति ठंडेपन से बोला। वह प्राचीन नदी नीलामी हाउस के नेताओं में से एक थे। यदि वे चाहें तो प्रत्येक क्षेत्र के राज्यपाल स्वतंत्र रूप से नियम जोड़ सकते हैं। यह निस्संदेह उत्तरी गवर्नर की जागीर का नियम है। यदि आपके कोई प्रश्न हैं तो आप लिफायर पैलेस जा सकते हैं और महल के स्वामी से परामर्श कर सकते हैं। अगर कोई फिर से हमारे रास्ते में बाधा डालने की हिम्मत करता है तो सजा अब साधारण कोड़े नहीं होगी। जूली ने भयावह रूप से बात की। यह प्राचीन नदी नीलामी घर वास्तव में दबंग था। वे वास्तव में राज्यपाल की जागीर के विरोध में खड़े होने के लिए इतने अमर सम्राटों को बाहर लाए। ऐसा लगता है कि गवर्नर की जागीर बहुत सालों से बहुत लो प्रोफ़ाइल रही है।
ये लोग केवल उनकी पूरी अवहेलना करते थे। यदि नहीं तो वे कितने भी मजबूत क्यों न हो, वे खुले तौर पर ऐसा कार्य करने का साहस करेंगे। किसी को यह नहीं भूलना चाहिए कि गवर्नर की जागीर के पीछे लिफायर पैलेस उसका समर्थन कर रहा था। संपूर्ण लिफायर सिटी लिफायर पैलेस का क्षेत्र था। माहौल तनावपूर्ण था, ऐसा महसूस हुआ कि तेज आवाज से लगातार विस्फोटों की एक श्रृंखला शुरू हो सकती है। हालांकि भीड़ में अनगिनत लोग थे, लेकिन वे सभी अब बेहद शांत थे। वे सब चुपचाप स्थिति पर नजर रखे हुए थे। गवर्नर की जागीर अचानक से आ गई और स्पष्ट रूप से बेहद एकीकृत थी, जो कि भव्यता से निकल रही थी। वे निश्चित रूप से निर्दयी इरादों के साथ आए थे। प्राचीन नदी नीलामी घर कमजोरियों को दिखाने को तैयार नहीं था। इस और सीधे तौर पर राज्यपाल की जागीर को सार्वजनिक रूप से चुनौती दी। अच्छा, बूढ़े की आवाज ठंडी हो गई। भले ही यह राज्यपाल की जागीर का नियम हो। मैं पूछना चाहता हूं कि अमर राजा द्वारा बोले गए शब्दों में से कौन सा शब्द प्रभु राज्यपाल की निंदा करने वाला माना जाता है? एक व्यक्ति जिसने पदभार ग्रहण करते ही अपने तीन उपराज्यपालों की हत्या कर दी। यह मत भूलिए कि वह कभी डाकू था। जैसे ही उन्होंने अपनी ताकत को मजबूत करने के लिए पदभार संभाला, उन्होंने आप डाकुओं को आधिकारिक पद दे दिए। क्या इसे भी बदनामी माना जाता है? मुझे मत बताओ कि उत्तरी क्षेत्रों में हर कोई अपनी राय नहीं रख सकता है और गवर्नर किन के कार्यों के बारे में बोल सकता है। अच्छी तरह से बात। ऐसे शब्दों को बदनामी कैसे माना जा सकता है? वे सत्य के अलावा और कुछ नहीं हैं। लेन देन मंडप के मालिकों में से एक ने आत्मविश्वास से बात की क्योंकि वह ठंडी हंसी थी। वह देखना चाहते थे कि आज राज्यपाल की जागीर मंच से कैसे उतरेगी। इन लोगों ने वास्तव में महसूस किया कि उत्तरी शहर के क्षेत्र राज्यपाल की जागीर के क्षेत्र थे। अंततः जियालन कबीले का अभी भी यहाँ सबसे बड़ा अधिकार था। केवल जियालन कबीला ही सब कुछ नियंत्रित कर सकता था और प्राचीन नदी नीलामी घर का समर्थक कोई और नहीं बल्कि जियालन कबीला था। चूंकि गवर्नर की जागीर उनके लिए मुश्किल खड़ी करना चाहती थी, इसलिए वे आज राज्यपाल की जागीर को सबक सिखाएंगे। जूली भौचक्का हो गया, उसकी निगाहें बेहद ठंडी थीं। लेकिन इस समय एक शांत आवाज सुनाई दी, उन्होंने स्वाभाविक रूप से मुझे बदनाम किया। यह आवाज अचानक निकली, जिससे यहाँ के लोगों की आंखें चमक उठीं क्योंकि वे इसकी दिशा में घूर रहे थे। उन्होंने केवल राज्यपाल की जागीर के विशेषज्ञों के समूह को देखा जो अब दो पंक्तियों में विभाजित हो गए थे, क्योंकि वे क्रमशः बाईं और दाईं ओर स्थानांतरित हो गए थे, एक मार्ग खोल रहे थे। इससे यह देखा जा सकता था कि ठीक केंद्र में चलने वाले व्यक्ति की स्थिति कितनी ऊंची थी। हालांकि उन्हें कई वर्षों तक बाहरी दुनिया द्वारा अवमानना यू दो सौ बी यू दो सौ बी में रखा गया था, लेकिन राज्यपाल की जागीर में किसी ने भी उन्हें थोड़ा सा भी अनादर दिखाने की हिम्मत नहीं की। जब उन्होंने तीन उपराज्यपालों को मार डाला था, तब वे कितने दबंग थे। वर्तमान गवर्नर आदित्य, क्या वह आखिरकार सामने आ गए हैं? कई लोगों की नजर उन पर पड़ी। उत्तरी शहरी क्षेत्रों में कई लोगों ने कभी नहीं देखा कि आदित्य पहले कैसे दिखते थे। अभी उन्होंने केवल एक अत्यंत सुंदर आकृति को एक अद्भुत प्रकाश बिखेरते हुए देखा, जिसने उन्हें पवित्रता की भावना से भर दिया। पुरुषों या महिलाओं की परवाह किए बिना दोनों लिंगों के लोग चुपचाप प्रशंसा करने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते थे। ऐसी असाधारण आभा वाला एक अच्छा दिखने वाला साथी। वह भीड़ के सामने की ओर बढ़ते हुए धीरे धीरे बाहर निकला।
यहाँ तक कि दुष्ट सम्राट और जूली के लिए भी दोनों पीछे हट गए, जिससे उसे आगे बढ़ने की अनुमति मिली। हम लॉर्ड गवर्नर के प्रति अपना सम्मान व्यक्त करते हैं। राज्यपाल की जागीर के कई विशेषज्ञ अभिवादन के रूप में झुके हुए थे। उनकी आवाजें एक जैसी थीं और उनके स्वर गंभीर थे। एक ही पल में कई लोगों के दिल अनायास ही कांप उठे। क्या यह आदित्य था? गवर्नर किन प्राचीन नदी नीलामी घर का बूढ़ा आदमी हवा में खड़ा रहा। उसे अपने से नीचे वालों को तिरस्कार से देखने का आभास हुआ। यह सही है, आदित्य ने जवाब दिया। यह बूढ़ा व्यक्ति मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहता है। उनके शब्दों को बदनामी कैसे माना जा सकता है? आदित्य की ओर घूरते हुए वृद्ध की आंखें तेज से चमक उठीं। उन्होंने कहा कि यह सीट इतनी डरी हुई थी कि मैं छिप गया, बाहर आने की हिम्मत नहीं हुई। लेकिन अब क्या यह सीट यहां नहीं है? आदित्य धीरे से बोला। हे हे, वह बूढ़ा हंसा। उसने आदित्य को घूरते हुए कहा, उसके शब्द ज्यादातर अपमान ही हो सकते हैं, यह आपको बदनाम करने के बराबर नहीं है। महोदय, आप उत्तर के राज्यपाल हैं। यदि आप यह कहने लगे कि वे कुछ अपमानजनक शब्दों के कारण आपकी बदनामी कर रहे हैं, तो क्या लोग आपको मजाक नहीं समझेंगे? चूंकि आपने इसे इस तरह रखा है, मैं इसके बारे में भूल सकता हूं। आदित्य ऐसे सहजता से मुस्कुराया जैसे उसे कोई फर्क ही नहीं पड़ा हो। उसने जारी रखा, हालांकि आपके नीलामी घर ने मेरे राज्यपाल के मनोर को श्रद्धांजलि संग्रह से बाधित कर दिया। आपका इससे क्या मतलब है? इसके अलावा आज यहां मेरा उद्देश्य आपके प्राचीन नदी नीलामी घर से श्रद्धांजलि एकत्र करना है। गवर्नर की जागीर में श्रद्धांजलि एकत्र करना स्वाभाविक है। यह सिर्फ इतना है कि ये लेन देन मंडप अपने अस्तित्व के लिए मेरे नीलामी घर पर निर्भर हैं और उनकी आय और लाभ बिल्कुल भी अधिक नहीं है। अब राज्यपाल की जागीर चाहती है कि वे अपने सामान्य कर का दस गुना भुगतान करें। वे इसे कैसे सहन कर सकते हैं? जहां तक मेरे नीलामी घर की बात है, इतने वर्षों के दौरान ऐसी कई परेशानियां हुई हैं, लेकिन क्या राज्यपाल की जागीर ने मेरे लिए कुछ किया? लॉर्ड गवर्नर नहीं समझेंगे, है ना? वे दोनों बहुत शांत लग रहे थे, उनकी आवाज में क्रोध का कोई संकेत नहीं था। इन वर्षों के दौरान मुझे खेद है कि राज्यपाल की जागीर में कोई बड़ी उपलब्धि नहीं थी, इसलिए यह सीट आज यहां आई है। श्रद्धांजलि एकत्र करने के अलावा मेरा एक और उद्देश्य है, और वह है उन सभी दुर्घटनाओं और घटनाओं की जांच करना जो उन वर्षों पहले हुई थीं। इसके बाद मैं कड़ी जांच करूंगा। कृपया क्षमा करें और हमारे साथ रहें। आदित्य शांति से बोला। उन्होंने फिर जारी रखा, इस सीट के आदेश का प्रसार करें, प्राचीन नदी नीलामी घर को तुरंत सील करें। हम इसे खोलने से पहले एक पूर्ण पैमाने पर जांच करेंगे। उन ग्राहकों के अलावा जो यहाँ नीलामी के लिए हैं, प्राचीन नदी नीलामी घर के सभी आंतरिक कर्मी बाहर नहीं जा सकते। आप सभी यहाँ रहेंगे और मेरी जांच में सहयोग करेंगे। आदेश की अवहेलना करने वालों के लिए आपको सरसरी तौर पर निष्पादित किया जाएगा। यह शांत स्वर वज्रपात की तरह चौंकाने वाला था। बहुत से लोगों ने महसूस किया कि उनका मन कांप रहा था क्योंकि उनका दिल धड़क रहा था। आदेशों की अवहेलना करने वालों को निष्पादित किया जाएगा। यह आवाज हवा के माध्यम से प्रतिध्वनित हुई। इसके भीतर की शांति में एक निर्विवाद अधिकार था जो आदित्य के प्रभुत्व को उजागर करता था। राज्यपाल की जागीर के लोगों ने महसूस किया कि उनका रक्त उनकी रगों में तीव्रता से दौड़ रहा है।
इस समय वे उस दृश्य को याद किए बिना नहीं रह सकते थे, जहाँ आदित्य ने उस समय तीनों उपराज्यपालों की हत्या कर दी थी। उसकी आभा संक्रामक थी, जिसने भी उसे रोका, वह मर जाएगा। आदित्य उस बूढ़े ने ठंडेपन से सूंघा। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? कौन अभिनय करने की हिम्मत करता है? राज्यपाल की जागीर के विशेषज्ञों को नीलामी घर में भागते हुए देखकर ओल्ड वह सीधे आगे बढ़ गया, उन्हें रोकना चाहता था। आदित्य, क्या तुम जानते हो कि तुम क्या कर रहे हो? बूढ़ा वह क्रोधित हो गया। हालाँकि उसने केवल एक जोड़ी ठंडी आँखों को देखा जो उसे ठीक देख रही थी। तलवार की रोशनी की एक देदीप्यमान किरण फूट पड़ी, जिससे बूढ़ा ही दर्द से चीख पड़ा और उसकी आँखों से खून बहने लगा। उसके बाद तलवार की रोशनी की एक और किरण निकली, जिससे बूढ़े हे का सिर धड़ से अलग हो गया। एक ही पल में उसका सिर धड़ से अलग हो गया क्योंकि उसके खून से आसपास की ज़मीन लाल हो गई थी। वृद्ध की लाश ज़मीन पर गिरी, उसका सिर धड़ से अलग हो गया। अनगिनत निगाहें पलट गईं, उनके सभी दिल कांप उठे क्योंकि वे इस अचानक हुए दृश्य को अपने चेहरों पर आतंक के साथ देख रहे थे। आदित्य ने सीधे अभिनय किया, एक अमर सम्राट का वध किया। लिटिल हे वह बूढ़ा व्यक्ति जो नीलामी घर के नेताओं में से एक था, खून से रंगी ज़मीन को देखकर रो पड़ा। भयानक हत्या के इरादे से उसकी आँखें चमक उठीं। नीलामी घर के कई विशेषज्ञ आगे बढ़े, बूढ़े ही की लाश को घूरते हुए, क्योंकि लड़ने का उनका इरादा आसमान में उड़ गया था। आदित्य ने सच में मारने की हिम्मत की। ऐसा करने की उसकी हिम्मत कैसे हुई? आसपास के सभी दर्शक मूर्खतापूर्ण रूप से भयभीत थे। यह विशेष रूप से लेन देन मंडप मालिकों के लिए ऐसा था। अभी ऐसा लग रहा था जैसे उन पर ठंडा पानी डाला जा रहा हो, जैसे ही वे तुरंत जागे। वे अंततः समझ गए कि यह किस स्तर का संघर्ष था। और जहाँ तक उनकी बात है, क्या वे इसमें भाग लेने के योग्य भी थे? वह प्राचीन नदी नीलामी घर से एक अमर सम्राट था, फिर भी आदित्य ने उसे वैसे ही मार डाला, बिना शब्दों को बर्बाद किए। बूढ़ा वह लोगों को राज्यपाल की जागीर से रोकना चाहता था, लेकिन आदित्य ने अपने पहले के शब्दों के प्रमाण में तुरंत प्रतिक्रिया दी। आदेशों की अवहेलना करने वालों को फांसी दी जाएगी। यद्यपि वे लेन देन के मंडपों के स्वामी थे, फिर भी वे क्या गिनते हैं? आदित्य ने ओल्ड हे को मारने की हिम्मत भी की और प्राचीन नदी नीलामी घर के सामने ऐसा किया। अभी वे अभी भी कैसे नहीं समझ सकते थे कि उत्तरी शहर क्षेत्रों के लोगों को चेतावनी देने के लिए एक उदाहरण के रूप में उनका उपयोग करते हुए राज्यपाल की जागीर प्राचीन नदी नीलामी घर पर एक चाल बनाने की योजना बना रही थी। बस जब हर कोई धीरे धीरे आदित्य के अस्तित्व के बारे में भूल रहा था, तभी आदित्य प्रकट हुए। जब सभी को लगा कि राज्यपाल की जागीर बेकार का प्रतीक है तो वास्तव में राज्यपाल की जागीर से लोग इतने दबंग तरीके से प्राचीन नदी नीलामी घर में आए। गवर्नर की जागीर के सभी लोग सुने। मेरे आदेशों का तुरंत पालन करें, जो लोग हमारी जाँच में बाधा डालने की हिम्मत करते हैं, उन्हें सीधे निष्पादित करें। आदित्य ने एक और आदेश सुनाया, उनका स्वर पहले की तुलना में बहुत अधिक भारी था। हाँ, राज्यपाल राज्यपाल की जागीर के विशेषज्ञों ने एक साथ जवाब दिया। इन वर्षों के दौरान हालाँकि वे आदित्य से डरते थे, वे सभी जानते थे कि बहुत से लोग बाहर अपने गवर्नर की जागीर को हे दृष्टि से देखते थे।
उनकी प्रतिष्ठा बहुत कम थी, अन्य क्षेत्रों में अन्य राज्यपालों की जागीर सभी अत्यंत प्रभावशाली थी। केवल उनके उत्तरी गवर्नर की जागीर में भारी कमी थी, हर किसी ने उनका विरोध करने की हिम्मत की और जब वे हर दस साल में श्रद्धांजलि इकट्ठा करते थे तो ऐसा महसूस होता था कि वे शक्तियों को स्वेच्छा से भुगतान करने के बजाय भुगतान करने की भीख मांग रहे थे। इतना ही नहीं, उत्तरी क्षेत्रों में इन शक्तियों को भी उनके लिए मुश्किलें खड़ी करना अच्छा लगता था। उन्होंने नाराज़गी की इस सांस को बहुत लंबे समय तक दबा रखा था, दसियों वर्षों में। अब उनके लॉर्ड गवर्नर अंतः कार्य करने जा रहे थे। जब उन्हें खून की गंध आई तो वे समझ गए कि जब उन्होंने आदित्य को बहुत पहले तीनों उपराज्यपालों को मारते हुए देखा था तो वह मानव रूप में एक जानवर के अलावा और कुछ नहीं था। हालाँकि वह कई वर्षों तक लो प्रोफ़ाइल रहा, उसने आखिरकार अपने नुकीले पंजे और नुकीलेपन का खुलासा किया। नीलामी घर के विशेषज्ञों ने नीलामी घर के नेताओं में से एक बूढ़े व्यक्ति की ओर अपना रुख किया। इस समय बूढ़ा असाधारण रूप से शांत दिख रहा था। ठंडेपन से बोलने से पहले उसने ज़मीन पर पड़ी लाश को देखा, उन्हें जाँच करने दो। ज़ाहिर है, वह यह भी समझ गया था कि आदित्य सही मायने में उनके खिलाफ चाल चल रहा है। अगर उन्होंने उसे रोका तो इसका मतलब था कि उनका नीलामी घर युद्ध चाहता था। इसके अलावा, दूसरे पक्ष के पास ऐसा करने के लिए पर्याप्त कारण थे। प्राचीन नदी नीलामी घर के रूप में उन्होंने पहले से ही मदद के लिए अपने सहयोगियों को छिपे हुए संदेश भेजे थे, लेकिन उनका कोई भी सहयोगी अभी तक नहीं आया था। यहाँ तक कि अगर वे युद्ध चाहते थे तो उन्हें पहले यह सुनिश्चित करना था कि उनके पास अधिक विशेषज्ञ हों। वर्तमान में आदित्य की सेनाएँ अधिक मज़बूत थीं और यदि वे आमने सामने टकराती तो निश्चित रूप से हार जाती। उस समय वे पहले ही अपनी जान गंवा चुके होंगे, फिर बाकी सब बातों का क्या मतलब होगा? इसलिए अब उन्हें जो करने की ज़रूरत थी, वह था सहना। जब उन्होंने अपनी मुट्ठियाँ भींची तो उनके चेहरे क्रोध से भरे हुए थे। नीलामी घर के विशेषज्ञ अपने तरीके से वध करने के अलावा और कुछ नहीं चाहते थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया और सभी ने बूढ़े व्यक्ति के आदेश का पालन करना चुना। बूढ़े ने अपनी कोई हरकत नहीं छिपाई। उन्होंने आदित्य के सामने अपना मैसेजिंग क्रिस्टल निकाला और अपने अमर भाव का एक कतरा भीतर भेज दिया। हर कोई समझ गया कि वह क्या करने की कोशिश कर रहा है। आदित्य भी स्वाभाविक रूप से समझ गया था, लेकिन वह बस चुपचाप देखता रहा। आज जो भी आया बेकार था। गवर्नर की जागीर से विभिन्न अमर सम्राटों ने प्राचीन नदी नीलामी घर के कई महत्वपूर्ण स्थानों को जंजीरों से जकड़कर बंद कर दिया। राज्यपाल की जागीर के विशेषज्ञों ने तब प्रवेश किया और अपनी खोज शुरू की। आदित्य और दुष्ट सम्राट बाहर खड़े होकर शांति से सब कुछ देख रहे थे। गवर्नर किन मेरे प्राचीन नदी नीलामी घर को अभी भी उत्तरी शहर क्षेत्रों में कुछ स्थिति माना जाता है। ऐसा करके क्या तुमने इसके परिणामों के बारे में सोचा है? बूढ़े ने शांति से पूछा, उसकी आँखें संदेश भेजने के बाद आदित्य को घूर रही थीं। क्या प्राचीन नदी नीलामी घर नहीं है, जो इस सीट को उन सभी घटनाओं की जाँच करना चाहता था जो साल पहले थे? अब जबकि ये सीट ऐसा कर रही है तो आप सच में ऐसी बात कह रहे हैं। इससे आपका क्या तात्पर्य है? आदित्य अपने हाथ पीछे करके खड़ा हो गया, ठंडेपन से बूढ़े को देख रहा था। गवर्नर किन वास्तव में कार्य करना जानते हैं?
सब जानते हैं कि आप कभी डाकू थे और यह भी समझते हैं कि आपको इस राज्यपाल के पद पर क्यों रखा गया। इसलिए मैं ईमानदारी से अनुशंसा करता हूं कि राज्यपाल के मनोर कुछ भी करने से पहले आप लोग परिणाम के बारे में सोचें या तैयार रहें। बूढ़ा आदमी जारी रहा, उसका लहजा शांत था और उसमें बिल्कुल भी गुस्सा नहीं था। फिर भी इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि उनके शब्द बेहद धमकी भरे थे। आदित्य की आंखों में एक ठंडी रोशनी चमक उठी। उसे धमकी? अच्छे से। बहुत तेजी से एक व्यक्ति को गवर्नर मनोर के पहरेदारों द्वारा बाहर की ओर ले जाया गया। यह एक शिखरचरण अमर सम्राट था। उन्होंने आदित्य की ओर देखते हुए पूछा, गवर्नर, आपका इससे क्या मतलब है? आदित्य ने अपनी निगाहें घुमाई पर वह कुछ नहीं बोला। वह चुपचाप प्रतीक्षा करता रहा। उसके बाद गार्डों द्वारा अधिक से अधिक लोगों को बाहर निकाला गया। इस दृश्य को देखने के बाद बूढ़े व्यक्ति का चेहरा आखिरकार बदल गया क्योंकि उसकी आंखों में एक अजीब सी रोशनी चमक उठी। तो यह पता चला कि राज्यपाल के मनोर ने इस दिन के लिए बहुत लंबे समय की योजना बनाई है। आज वे वास्तव में तैयार होकर आए थे। दूर से अधिक से अधिक विशेषज्ञ आए। धीरे धीरे प्राचीन नदी नीलामी घर के आसपास का क्षेत्र लबालब भर गया। वहां जमीन और हवा दोनों जगह भीड़ खड़ी थी। हालांकि प्राचीन नदी नीलामी घर उत्तरी शहर के क्षेत्रों में एक प्रमुख नीलामी घर था, लेकिन इसका मानव प्रवाह आज जितना ऊंचा कभी नहीं था। गवर्नर की जागीर इतने सालों से लो प्रोफाइल रही है, लेकिन जैसे ही उन्होंने कार्रवाई की, वे प्राचीन नदी नीलामी हाउस के खिलाफ कदम उठा रहे थे, जिसका समर्थक जियालान कबीला था। यह ध्यान आकर्षित करने में कैसे विफल हो सकता है? साथ ही इसने विभिन्न प्रमुख शक्तियों के लाभों और हितों को प्रभावित किया। आखिरकार पिछले दस वर्षों में लोगों के लिए अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करना बहुत दुर्लभ था। अत इसमें इसका एक और अर्थ था। बहुत से लोग यह देखना चाहते थे कि यह वर्तमान स्थिति क्या परिवर्तन लाएगी। हवा में कुछ प्रमुख शक्तियां थीं जो कई विशेषज्ञों के साथ पहुंची। उनमें कई अमर सम्राट भी थे, जिनमें शिखरवस्था वाले भी शामिल थे। जिस क्षण वे पहुंचे वे सीधे प्राचीन नदी नीलामी घर के पास खड़े हो गए और जिस स्थान पर वे थे वह तूफान के केंद्र के सबसे करीब था। वे सब के सब राज्यपाल की जागीर से लोगों को भद्दी निगाहों से देख रहे थे। जाहिर है ये लोग निर्दयी इरादे से आए थे। हालांकि आदित्य ने उन्हें देखने के लिए अपना सिर भी नहीं झुकाया। वह अपनी पीठ के पीछे हाथ जोड़कर खड़ा हो गया और चुपचाप वहीं खड़ा हो गया। यहां तक कि उसने अपनी आंखें भी बंद कर ली जैसे ध्यान में हो। वह सुंदर चेहरा बेहद आकर्षक था और कई युवा महिला काश्तकारों की आंखों में तेज रोशनी चमक रही थी जब वे प्रशंसा के साथ उसे घूर रहे थे। युवा, मजबूत, सुंदर, लौ खून वाले तरीके। कई साल हो गए हैं जब उत्तरी शहर के क्षेत्रों ने इस तरह के चकाचौंध वाले राज्यपाल को देखा। अंत में नीलामी घर के कई विशेषज्ञों को गार्डों द्वारा बाहर ले जाने के बाद गवर्नर की जागीर के लोग अपने मूल पदों पर लौट आए। प्राचीन नदी नीलामी घर के बूढ़े व्यक्ति ने ठंडेपन से कहा, गवर्नर, आप वास्तव में क्या करने की योजना बना रहे हैं?
दुष्ट सम्राट, मैं उन्हें तुम्हारे हवाले कर दूँगा। बोलते बोलते आदित्य की आँखें बंद ही रह गईं। हम दुष्ट सम्राट ने सिर हिलाया। एक कदम आगे बढ़ते ही उसकी आँखों में एक अजीब सी रोशनी चमक उठी। पकड़ना बूढ़ा दहाड़ा। भगवान राज्यपाल, आप क्या चाहते हैं कि दुष्ट सम्राट करे? मैं स्वाभाविक रूप से घटनाओं की जाँच करना चाहता हूँ, आदित्य ने जवाब दिया। जाँच करना? फिर तुम मेरे नीलामी घर के लोगों को क्यों बंदी बना रहे हो? बूढ़े ने ठंडेपन से पूछा। हो सकता है उन सभी को कुछ समस्याएँ हों, लेकिन आपके नीलामी घर को कुछ भी नहीं मिला। चूँकि मेरे गवर्नर के जागीर ने कहा कि हम उन घटनाओं की जाँच करेंगे जो उन वर्षों पहले हुई थीं, हम स्वाभाविक रूप से ऐसा करने के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करेंगे। तुम मुझे बाधित करने की कोशिश क्यों कर रहे हो? आदित्य ने अपनी आँखें खोली जैसे एक देदीप्यमान प्रकाश निकला। यह प्रकाश तलवारों की तुलना में तेज था और सीधे बूढ़े व्यक्ति की आँखों में चला गया। बूढ़े व्यक्ति ने महसूस किया कि उसका दिल हिल रहा है, लेकिन उसने धीरे से कहा, आदित्य, हद से ज़्यादा मत जाओ। दुष्ट सम्राट आदित्य ने बूढ़े की अवहेलना की। उसने अपना हाथ हिलाया। दुष्ट सम्राट की आँखें हरे रंग की रोशनी से और भी चमकीली हो गईं क्योंकि उसने एक बंदी की आँखों में देखा। जैसे ही उसकी अभिव्यक्ति लकड़ी की हो गई, उस व्यक्ति की आँखों ने हरी रोशनी को प्रतिबिंबित कर दिया, जैसे वह एक विस्मय में था। बीस साल पहले क्या आप प्राचीन नदी नीलामी घर में हुई लूट और डकैती की घटनाओं के बारे में कुछ जानते हैं? दुष्ट सम्राट ने पूछा। मुझे पता है, जवाब देते ही उस व्यक्ति ने सिर हिलाया। मुझे सटीक विवरण बताओ, दुष्ट सम्राट बोला। श्रद्धांजलि संग्रह की तिथि लगभग तब आ गई थी। श्रद्धांजलि देने से बचने के लिए हमारे नीलामी घर ने भव्य शो किया। उस व्यक्ति ने उत्तर दिया। बंद करना, वह बूढ़ा चिल्लाया। उसकी आवाज वज्रपात जैसी थी, जिससे उस व्यक्ति की आत्मा को हिलाकर रख दिया गया था। उसके बाद उसकी आँखों में हरी बत्ती गायब हो गई। उसने बूढ़े आदमी को देखा क्योंकि उसकी अभिव्यक्ति फीकी पड़ गई थी। दुष्ट सम्राट, जारी रखें, आदित्य शांति से बोला। महम झूयान, आठ साल पहले मैंने सुना था कि आपने एक बार एक घटना के बारे में बात की थी जो दस साल पहले हुई थी। वह घटना प्राचीन नदी नीलामी घर के दरवाजे पर एक व्यक्ति की हत्या के बारे में थी। क्या वह हत्या प्राचीन नदी नीलामी घर के विशेषज्ञों में से एक ने की थी? दुष्ट सम्राट ने सीधे पूछा। हाँ, वह लक्ष्य वह था जिसे हमारा नीलामी घर बहुत पहले से मारना चाहता था। बस संयोग से तब श्रद्धांजलि संग्रह की तारीख आ गई थी और हमने इस मौके का इस्तेमाल एक तीर से दो पक्षियों को मारने के लिए किया, उस लक्ष्य को पूरा किया। उसके बाद हमने राज्यपाल के मनोर को एक रिपोर्ट दी, लेकिन वे इसे हमारे पास कैसे ढूंढ पाएँगे? उस घटना के लिए ही नहीं, हर बार जब श्रद्धांजलि संग्रह की तारीख नजदीक आती थी, तब भी जब हम कर नहीं देना चाहते तो हमें बहाना ढूंढना पड़ता है। गवर्नर की जागीर के लोग सभी कायर हैं, भले ही वे इसके बारे में जानते हों। वे सिर्फ कचरे का एक गुच्छा हैं। सच्चाई का खुलासा करते ही झू यान के मुंह पर एक अजीब सी मुस्कान आ गई। पूरा अंतरिक्ष खामोश हो गया। बूढ़े आदमी की छाती ऊपर नीचे हो रही थी। वह इतना गुस्से में था कि उसका पूरा शरीर कांप रहा था। उसकी आँखें धीरे धीरे मुड़ी और दुष्ट सम्राट पर उतरी। यह पर्याप्त होना चाहिए। दुष्ट सम्राट की क्षमता के बारे में कौन नहीं जानता? वह उनसे जो चाहे कह सकता है।
यह मेरे नीलामी घर को तैयार करने के लिए मेरे लोगों का उपयोग करने का एक स्पष्ट मामला है। कितने घिनौने तरीके। घृणित तरीके दुष्ट सम्राट की नज़र उस बूढ़े पर पड़ी। आपका प्राचीन नदी नीलामी घर वह है जिसने सभी प्रकार के बेशर्म तरीकों का इस्तेमाल किया, फिर भी आपके पास ऐसी बात कहने का चेहरा है। हम आपसे बहस करना व्यर्थ है। बूढ़े ने आदित्य की तरफ़ देखा। यही कारण है कि मैं पूछ रहा था कि गवर्नर किन वास्तव में क्या करने की योजना बना रहे हैं। यह ठीक है कि आप मेरे नीलामी घर से डील करना चाहते हैं, लेकिन मुझे फंसाने के लिए इस तरह के तरीके का इस्तेमाल करने की क्या ज़रूरत है? मैंने सुना है कि क्योंकि उत्तरी गवर्नर इन वर्षों के दौरान पर्याप्त श्रद्धांजलि एकत्र करने में विफल रहे, हर दस साल में जब भी वह लिफायर पैलेस में इकट्ठा होते हैं तो उनका तिरस्कार किया जाएगा। क्या यही कारण है कि गवर्नर किन ने ऐसा किया? एक और आवाज़ निकली। सभी ने अपना सिर घुमा लिया, जो व्यक्ति बोला वह वास्तव में एक बड़ी शक्ति से था। इस समय उनके चेहरे पर एक उपहास का भाव था। स्पष्ट रूप से वह यहाँ प्राचीन नदी नीलामी घर की मदद करने के लिए आया था। इस शख्स का लहजा बेहद मजाकिया था। ज़ाहिर है, वह आदित्य के खिलाफ थे। व्यंग्यात्मक रूप से इशारा करते हुए कि आदित्य पर्याप्त श्रद्धांजलि एकत्र करने में सक्षम नहीं थे और महल के स्वामी को जवाब नहीं दे सके और यही कारण था कि उन्होंने प्राचीन नदी नीलामी घर के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए इस तरह के घृणित तरीकों का इस्तेमाल किया। हालाँकि उन्होंने स्पष्ट रूप से यह नहीं कहा, फिर भी लोग यह कैसे नहीं जान सकते कि वे किस ओर इशारा कर रहे थे। आदित्य ने अपना सिर झुका लिया और बोलने वाले की ओर देखने लगा। उसके सुंदर चेहरे पर एक फीकी मुस्कान आ गई, तुम हो? यह महत्वपूर्ण नहीं है कि मैं कौन हूँ। क्या महत्वपूर्ण है कि आप लॉर्ड गवर्नर के रूप में लिफायर सिटी में हम जैसे ईमानदार व्यवसायियों से निपटने के लिए आप इस तरह के तरीकों का उपयोग कैसे कर सकते हैं? यह वास्तव में हमारे दिल को ठंडा कर देता है। हालाँकि हम जैसे लोग अक्सर अकेले और कमज़ोर होते हैं, हालाँकि हमारी तुलना गवर्नर की जागीर से नहीं की जा सकती है, लेकिन जब राज्यपाल की जागीर हमारे खिलाफ इस तरह के तरीकों का इस्तेमाल करती है तो हम मौत का इंतज़ार करने के लिए नहीं बैठेंगे। बोलने वाले का लहजा और भी दबंग हो गया क्योंकि उसने बोलना जारी रखा। ओह, आदित्य ने उस व्यक्ति की ओर देखा जो बोल रहा था। यह एक शिखरचरण का अमर सम्राट था जिसके आसपास कई अन्य सम्राट थे। ऐसी शक्ति कमज़ोर थी। अकेले अमर सम्राटों की संख्या के आधार पर उनके गवर्नर की जागीर की तुलना शायद इससे भी नहीं की जा सकती। यह सही है। लिफायर सिटी में हम सभी ईमानदार व्यवसायी हैं और हमारे लिए विकास करना आसान नहीं है। चूँकि राज्यपाल की जागीर हमें सुरक्षा की गारंटी नहीं दे सकती है, इसलिए स्वाभाविक रूप से हमें कोई श्रद्धांजलि देने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन आपके गवर्नर की जागीर वास्तव में इस तरह के गुप्त तरीकों का सहारा लेती है, यह वास्तव में हमारे दिल को ठंडा कर देती है। एक प्रमुख शक्ति के एक अन्य विशेषज्ञ ने बात की, वे सभी प्राचीन नदी नीलामी घर की तरफ़ लग रहे थे। जूली, ये दोनों कौन हैं? क्या उन्होंने कभी अपनी श्रद्धांजलि ठीक से दी है? आदित्य ने जैसे ही पूछा, वाइस गवर्नर जूली की ओर मुड़े। क्रिम्सन मून मंडप के मंडप के स्वामी और स्काई इंसेंस संप्रदाय के संप्रदाय के नेता। दोनों को प्रथम श्रेणी की शक्तियाँ माना जाता है और हमारे उत्तरी शहर क्षेत्रों के भीतर बहुत बड़े पैमाने पर व्यवसाय हैं।
लेकिन अगर हम सर के पदभार ग्रहण करने की तारीख से जांच करें तो इन दोनों शक्तियों ने पहले कभी कोई योगदान नहीं दिया है। जूली ने जवाब दिया, गवर्नर की जागीर इतनी बेकार है और कुछ भी नहीं करती है, फिर भी आप चाहते हैं कि हम श्रद्धांजलि दें। क्या तुम लोग मूर्ख हो? क्रिम्सन मून मंडप भगवान ने जारी रखा। आप सभी कहते हैं कि आपके द्वारा परेशानी की सूचना देने के बाद गवर्नर की जागीर ने कुछ नहीं किया। चूंकि हम अतीत में इसकी स्पष्ट रूप से जांच करने में असमर्थ हैं, इसलिए आप लोगों ने योगदान देने से इनकार करने के बहाने के रूप में इसका इस्तेमाल किया। इस बिंदु पर इस सीट को यह स्वीकार करना होगा कि आपके कार्यों में कुछ भी गलत नहीं है। धीरे धीरे बोलते हुए आदित्य ने सबको घूर कर देखा। लेकिन अब मैं पिछली घटनाओं को हल करने के लिए एक उदाहरण स्थापित करने के लिए पूरी ईमानदारी से यहाँ आया था। फिर भी आप लोग कहते हैं कि मैं बदनामी करने की कोशिश कर रहा हूँ और जानबूझकर आप सभी को नुकसान पहुंचाना चाहता हूँ। उस स्थिति में मेरे गवर्नर की जागीर कुछ भी करे, आप लोग स्पष्ट रूप से कोई योगदान देने का इरादा नहीं रखते हैं। गवर्नर किंग, आप जानबूझकर मेरे अर्थ का गलत अर्थ निकाल रहे हैं। यदि आपके पास वास्तव में जांच करने का दिल है तो आप लोगों को मेरे नीलामी घर के आंतरिक कर्मचारियों की जांच करने और मेरे लोगों को पकड़ने के लिए क्यों भेजेंगे? आपको अच्छी तरह पता होना चाहिए कि आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, प्राचीन नदी नीलामी घर का बूढ़ा व्यक्ति ठंडेपन से बोला। आजीवन क्षेत्र हमारे ऊपर है, आजीवन संप्रभु के नीचे नौ विश्व महल साम्राज्य असीम विशाल प्रदेशों को नियंत्रित करते हैं। लिफायर वर्ल्ड पैलेस को लिफायर एम्पायर द्वारा नियंत्रित किया जाता है और शहर को पांच नगर क्षेत्रों में विभाजित किया गया है, जो पांच राज्यपालों में से प्रत्येक को दिए गए हैं। मैं आदित्य पांच नगर राज्यपालों में से एक के रूप में उत्तरी नगर क्षेत्रों में हर चीज पर मेरा अधिकार है। चूंकि यह सीट सच्चाई की जांच करना चाहती है, इसलिए आप सभी को मेरा सहयोग करना चाहिए। यदि आप मेरे कार्यों से नाखुश हैं तो आप सीधे जाकर लिफायर एम्पायर को इसकी रिपोर्ट कर सकते हैं। आदित्य की आवाज गंभीर और बेहद ठंडी हो गई। आज सच्चाई सबके सामने है। यदि आप सभी इसे रोकने का प्रयास करते हैं तो यह बेकार है। किसी और के लिए जो मेरे गवर्नर की जागीर को अपने कर्तव्यों को निभाने से रोकने की हिम्मत करता है, हम सभी को बिना दया के मार देंगे। एक भयानक सर्द हवा चली गई लगती थी, सभी को केवल कुछ ठंडक महसूस होती थी। इससे पहले आदित्य ने ऐसा वाक्य कहा और उन्होंने प्राचीन नदी नीलामी घर के बूढ़े को तुरंत मार डाला। अभी उन्होंने इसे बेहद साफ साफ भी रखा था। जो कोई भी राज्यपाल की जागीर में बाधा डालने की हिम्मत करेगा, उसे बिना किसी दया के मार दिया जाएगा। आवाज इतनी शांत और ठंडी थी जिससे उसकी हत्या का इरादा झलक रहा था। ऐसा ही था कि आज कोई भी आए, उसे प्राचीन नदी नीलामी घर के खिलाफ कदम उठाने से कोई नहीं रोक पाएगा। क्रिम्सन मून मंडप के विशेषज्ञ यहाँ थे, कई अमर सम्राट थे और यहाँ तक कि उनके मंडप के स्वामी भी व्यक्तिगत रूप से आए थे। स्काई इंसेंस संप्रदाय के विशेषज्ञ भी उतने ही अमर सम्राटों के साथ आए और उनके संप्रदाय के नेता भी व्यक्तिगत रूप से आए। वे प्राचीन नदी नीलामी घर के अलावा विशेषज्ञों का एक अत्यंत शक्तिशाली समूह बनाने के लिए पर्याप्त थे।
यदि वास्तव में युद्ध शुरू हुआ, भले ही उनका विरोधी गवर्नर की जागीर हो तो राज्यपाल की जागीर उनके खिलाफ जीतने में सक्षम नहीं होगी, है ना? भगवान राज्यपाल, कार्य करने से पहले तीन बार सोचें, एक अन्य विशेषज्ञ ने बात की, यह प्राचीन नदी नीलामी हाउस के पास बड़े लेन देन मंडपों में से एक का मालिक था। उसका साधना आधार अमर सम्राट साम्राज्य के मध्य चरण में था। इस समय बहुत से लोग अनायास ही प्राचीन नदी नीलामी घर के शिविर में खड़े हो गए थे। ऐसा इसलिए नहीं था कि वे किसी गठबंधन में थे, बल्कि इससे उनके लाभ प्रभावित हुए। यह लड़ाई अत्यंत महत्वपूर्ण थी। एक बार जब राज्यपाल की जागीर ने प्राचीन नदी नीलामी घर को गिरा दिया तो इसका मतलब था कि राज्यपाल की जागीर ने स्थिति को उलट दिया था और भविष्य में जब राज्यपाल की जागीर श्रद्धांजलि एकत्र करती है तो क्या वे भुगतान नहीं करने का साहस करेंगे? गवर्नर किन, कृपया ध्यान से सोचें, दूसरे व्यक्ति ने याद दिलाया, लेकिन उसके लहजे में दयालुता का कोई संकेत नहीं था। वह ठंडेपन से बोला जैसे वह आदित्य को धमकी दे रहा हो। अगर लॉर्ड गवर्नर वास्तव में इतनी लापरवाही और गलत तरीके से कार्य करने की योजना बना रहा है तो हम केवल सेना में शामिल हो सकते हैं। यदि महल का स्वामी लोगों को हम पर दोष लगाने के लिए भेजता है तो हम भी उनके विरुद्ध लड़ने की पूरी कोशिश करेंगे। यह गवर्नर किन है जो हमें जीवित रहने का रास्ता देने से इनकार करता है। प्राचीन नदी नीलामी घर के बूढ़े आदमी ने धीरे धीरे बात की, उसकी आंखें भयानक हत्या के इरादे से टिमटिमा रही थीं। आदित्य जानता था कि बूढ़ा उसे मारना चाहता है। लेकिन वह यह भी जानता था कि अगर उसने जियालन कबीले के प्रभाव को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया और उसके बजाय उनके साथियों द्वारा मार दिया गया तो इसका मतलब है कि लिफायर साम्राज्य की नज़र में उसका कोई मूल्य नहीं था। उसके मरने के बाद लिफायर एम्पायर निश्चित रूप से उसके लिए खड़ा नहीं होगा। इसका मतलब केवल यह होगा कि वह बेकार था। लिफायर एम्पेरियन को जिस चीज़ की ज़रूरत थी, वह एक उपयोगी आदित्य था। जहां तक जियालन कबीले का सवाल है तो उनके बारे में कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं थी। जिस क्षण उन्होंने कार्यालय संभाला और अपने उपराज्यपालों के खिलाफ कार्रवाई की, उन्हें पहले से ही उनमें से दो द्वारा एक आत्महत्या सुई का उपयोग करके हत्या के प्रयास का सामना करना पड़ा। जब तक जियालन कबीले को एक अवसर मिलता है, वे निश्चित रूप से मारने के लिए आगे बढ़ेंगे। और अभी आदित्य जियालन परिवार को एक मौका देने की योजना बना रहा था। एक शानदार अवसर जिसे वे चूकना नहीं चाहेंगे। लिफायर पैलेस या जियालन कबीले के बावजूद दोनों की अपनी योजनाएं थीं। आदित्य बीच में फंस गया था और बेहद दयनीय स्थिति में था। हालांकि उसके पास पीछे हटने का कोई रास्ता उपलब्ध नहीं था। मेरे राज्यपाल की जागीर के तीन हजार सैनिक मेरी आज्ञा सुनते हैं, आदित्य ने ठंडी आज्ञा दी। हम यहाँ हैं, हवा में एक भयानक गड़गड़ाहट की आवाज गूंज उठी। उस हंगामे के बाद गवर्नर के मनोर ने विशेषज्ञों के नए बैचों की भर्ती की थी और अभी उनके नियंत्रण में ठीक तीन हजार सैनिक थे। अभी ये सभी यहाँ प्राचीन नदी नीलामी घर में एकत्र हुए थे। श्रद्धांजलि देने से बचने के लिए प्राचीन नदी नीलामी घर ने राज्यपाल की जागीर की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाने के लिए खुद के खिलाफ साजिश रची। जब से मैंने पदभार ग्रहण किया है, तब से लेकर अब तक उन्होंने एक बार भी कोई अंशदान नहीं दिया है।
अब से प्राचीन नदी नीलामी घर को सील कर बंद कर दिया जाएगा। इन वर्षों के दौरान योगदान की कमी को पूरा करने के लिए तुरंत सफ़ाई अभियान शुरू करें, उनकी सारी संपत्ति राज्यपाल की जागीर की होगी। आदेश देते समय आदित्य की आवाज़ बेहद ठंडी थी। उन्होंने सीधे व्यवसाय के स्वामित्व को जब्त कर लिया, संपत्ति को राज्यपाल की जागीर में स्थानांतरित कर दिया। आदित्य तुम्हारी हिम्मत है, भयानक आभा के रूप में बूढ़ा आदमी गुस्से में चिल्लाया। आसमान में विनाशकारी बिजली चमकती देखी जा सकती थी। जो लोग मेरे गवर्नर की जागीर को कर्तव्यों को पूरा करने से रोकते हैं, उन्हें बिना किसी दया के अंजाम दिया जाएगा, आदित्य ने ठंडेपन से दोहराया। तत्काल तीन हज़ार सैनिकों ने अपनी आभा बिखेर दी, जिससे माहौल बेहद तनावपूर्ण हो गया। हर तरफ़ ऊर्जा की प्रचंड लहरें दौड़ रही थीं, जिससे भीड़ में कई लोगों के दिल कांप उठे। अमर राजाओं और अमर सम्राटों की ताकत को देखते हुए प्राचीन नदी नीलामी घर का आकार अभी भी छोटा माना जाता था। भीड़ में से कई पीछे हटने लगे, खासकर कुछ निर्दोष दर्शकों के लिए। युद्ध के बाद के झटकों के कारण वे घायल हो सकते हैं, इस डर से वे सभी भाग गए। लगता है जैसे लॉर्ड गवर्नर वास्तव में अत्याचारी बनने के लिए तैयार है, क्रिम्सन मून मंडप के भगवान ने ठंडेपन से बात की। उनके आदमियों ने भी शक्तिशाली आभा बिखेरी क्योंकि उनकी आँखों में हत्या का इरादा टिमटिमा रहा था। स्काई इंसेंस संप्रदाय का नेता वही था, जो अपने विशेषज्ञों को बाहर निकलने के लिए प्रेरित कर रहा था। तीन हज़ार सैनिकों को गवर्नर की जागीर से घेरना चाहता था। आप सभी प्राचीन नदी नीलामी घर के लिए उनके अपराधों का भार उठाना चाहते हैं। उस मामले में मैं देखना चाहता हूँ कि आप सभी में वास्तव में वज़न सहन करने की क्षमता है या नहीं। आदित्य धीरे धीरे हवा में उठे, देदीप्यमान सम्राट प्रकाश चमक उठा जैसे एक तीव्र प्रकाश ने क्षेत्र को रोशन कर दिया, इतना अंधा कर दिया कि कई लोग चकाचौंध के खिलाफ अपनी आँखें बंद करने के अलावा और कुछ नहीं कर सके। मध्य चरण अमर सम्राट बहुत से लोगों ने महसूस किया कि उनका दिल हिल रहा है। अफवाहों का दावा था कि आदित्य की साधना केवल अमर सम्राट साम्राज्य के प्रारंभिक चरण में थी, लेकिन अब वह वास्तव में मिड स्टेज तक पहुँच गए हैं। कोई आश्चर्य नहीं कि वह प्राचीन नदी नीलामी घर के खिलाफ कार्रवाई करेगा, उसकी ताकत अभी विस्फोटक रूप से बढ़ी थी। मुझे इसे आखिरी बार दोहराने दो। जो लोग मेरे गवर्नर की जागीर को उसके कर्तव्यों को निभाने में बाधा डालते हैं, उन सभी को बिना किसी दया के मार डाला जाएगा। आदित्य ने एक और कदम आगे बढ़ाया। दुष्ट सम्राट ने अपना हाथ हिलाया, हटो। पूरे प्राचीन नदी नीलामी घर को सील करते हुए तीन हज़ार सैनिकों ने कार्रवाई की। बूम क्रिम्सन मून मंडप भगवान दुष्ट सम्राट की ओर उग्र ऊर्जा के रूप में आकाश में उड़ गए। क्रिम्सन मून पवेलियन के विशेषज्ञों ने भी काम किया क्योंकि वे तीन हज़ार सैनिकों की ओर बढ़े। गर्जन दुष्ट सम्राट गुस्से में चिल्लाया, राक्षसी ऊर्जा की हिंसक लहरों ने क्षेत्र को हिला दिया क्योंकि भीड़ में अनगिनत दर्शक उन्मत्त गति से पीछे हट गए। लड़ाई शुरू होने वाली थी, फिर भी कौन पास आने की हिम्मत करेगा? Scram crimson moon pavilion lord ने आकाश को ढकने वाले भयानक लाल रंग के ताड़ के निशान को विस्फोट से उड़ा दिया। हमले के उतरने से पहले ही निडर आभा और अराजक ऊर्जा प्रवाह ने पहले ही कई अमर राजाओं को वापस जाने पर मजबूर कर दिया था। उसके बाद विशाल हथेली की छाप ईविल सम्राट के खिलाफ एक विस्फोटक उछाल के रूप में पटक दी।
गवर्नर किन, आपने हमें बहुत दूर कर दिया है। प्राचीन नदी नीलामी घर के बूढ़े व्यक्ति ने अपनी सम्राट शक्ति को जारी किया। उसके आसपास के विशेषज्ञ एक पंक्ति में खड़े थे, हमला करने के लिए तैयार थे। दूसरी ओर स्काई इंसेंस संप्रदाय के विशेषज्ञों के साथ साथ कुछ अन्य शक्तियों के विशेषज्ञों ने भी गवर्नर की जागीर के खिलाफ युद्ध की तैयारी करते हुए अपने प्रभामंडल को फैलाया। इस बार चीजें पागल हो रही हैं। बहुत से लोगों ने महसूस किया कि उनके दिल कांप रहे हैं। उन्हें ऐसा नजारा देखे हुए कई साल हो गए हैं। गवर्नर की जागीर वास्तव में प्रमुख शक्तियों के विरुद्ध युद्धरत थी। उत्तरी शहर के क्षेत्रों को जियालन कबीले का क्षेत्र माना जाता था, यहाँ तक कि लिफायर एम्पायरियन भी यहाँ की चीजों को पूरी तरह से नियंत्रित नहीं कर सकता था। इसलिए यहाँ की कई प्रमुख शक्तियां जियालन कबीले के प्रभाव में थीं और उत्तरी गवर्नर की जागीर के खिलाफ बहुत दबंग तरीके से काम करती थीं। अतीत में अत्याचारी और दबंग शासक भी थे, लेकिन उन सभी की मृत्यु हो गई थी और लिफायर एम्पायरियन ने उनसे बदला लेने के लिए कोई कार्रवाई नहीं की। अभी अपने पूर्ववर्तियों की तुलना में और भी अधिक क्रूर और अत्याचारी राज्यपाल सामने आया है। आदित्य, जो कभी डाकू था, आज यह अत्याचारी राज्यपाल आदित्य क्या इतने वर्षों तक लो प्रोफाइल रहने के बाद आखिरकार मरने वाला था। लिफायर सिटी के उत्तरी शहरी क्षेत्र हमेशा गंदे पानी का पूल रहे हैं। यहाँ हालात बदलना इतना आसान नहीं था। यह पूरा स्थान उजला होने लगा। वे सभी दर्शक बहुत दूर पीछे हट गए, शामिल नहीं होना चाहते थे। अनेक अमर राजा महाराजा प्रबल पराक्रम से प्रस्फुटित हुए। गवर्नर की जागीर के सैनिकों को शत्रु विशेषज्ञों ने रोक दिया और वे आगे नहीं बढ़ सके। इविल सम्राट और जूली ने जोर से गर्जना की जब उन्होंने क्रूरता से आरोप का नेतृत्व किया। जैसे जैसे उससे निकलने वाली रोशनी तेज होती जा रही थी, आदित्य हवा में तैरता जा रहा था। क्या वह पागल हो गया है? चूंकि उसने आज अभिनय करना चुना, वह स्वाभाविक रूप से असफल नहीं होगा। मोटे तौर पर लगभग 50 साल पहले सत्ता संभालने के बाद अपने तीन वाइस गवर्नरों की हत्या के अलावा आदित्य ने कभी भी उत्तरी शहर क्षेत्रों में कोई कदम नहीं उठाया था। वह या तो बंद दरवाजे के एकांत में रहा है या वह खुद से बाहर रहा है। आज तक उसके साधना आधार के अमर सम्राट साम्राज्य के मध्य चरण तक पहुंचने के बाद ही उसने अपनी चाल चलने का फैसला किया। वह उत्तरी शहरी क्षेत्रों में उन सभी प्रमुख शक्तियों को बताना चाहता था जो उसे अवमानना में रखते थे कि पिछले पचास वर्षों से जमा हुए कर्ज का हिसाब देने का समय आ गया है। चकाचौंध करने वाली रोशनी ने क्षेत्र को रोशन कर दिया। चकाचौंध के कारण कई लोग अपनी आंखें नहीं खोल सके। प्राचीन river auction house, crimson moon pavilion और स्काई इंसेंस सेक्ट और इसमें भाग लेने वाली अन्य छोटी शक्तियों ने केवल एक उज्ज्वल प्रकाश को अपने चारों ओर महसूस किया। वे दूसरों से अलग हो गए, वे सभी प्रकाश के इस क्षेत्र में फंस गए। प्राचीन नदी नीलामी घर से एक मध्य चरण के अमर सम्राट ने भयानक सम्राट प्रकाश के साथ आगे बढ़ना शुरू कर दिया। कानून ऊर्जा उसके चारों ओर बेतहाशा नाचती थी, फिर भी वह अपनी आंखों को ढालने के लिए अपना हाथ ऊपर उठाए बिना नहीं रह सकता था। आदित्य के प्रकाश के क्षेत्र से भेदी चमक अनायास ही उसके बचाव के माध्यम से रिस गई और उसके शरीर पर चमक उठी। जैसे जैसे समय बीतता गया, उसका प्रकाश वास्तव में आदित्य के डोमेन से प्रकाश के भीतर डूब गया। वह तेज और तेज चमकने लगा, मानो वह उस प्रकाश के साथ एक हो जाना चाहता हो। नहीं, वह क्रोध और दुख में दहाड़ा। यह कैसे हो सकता है?
अमर सम्राट के राज्य की मध्य अवस्था में पहुँचना उसके लिए कितना कठिन था। अपनी वर्तमान स्थिति तक पहुँचने के लिए उसे कितने परीक्षणों और क्लेशों से पार पाना पड़ा। लेकिन अब क्या वह सिर्फ़ एक हल्के दायरे में फंसने से मरने वाला था? इसे स्वीकार करने में वह अनिच्छा से भर गया। लेकिन उसने कितना भी संघर्ष क्यों न किया हो, वह मुक्त नहीं हो सका। वह अंतः प्रकाश का हिस्सा बन गया और बिना किसी निशान के पूरी तरह से गायब हो गया। केवल उसे ही नहीं, प्रकाश के क्षेत्र में पकड़े गए सभी शत्रु मध्य चरण और प्रारंभिक चरण के सम्राटों के पास भी बचने का कोई रास्ता नहीं था। उनके शरीर एक के बाद एक गायब हो गए और प्रकाश का हिस्सा बन गए। उत्पन्न प्रकाश की चमक के कारण दूर से देखने वालों को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। हालाँकि कोई कुछ भी नहीं देख सकता था, फिर भी वे प्रकाश के क्षेत्र के भीतर से ध्वनियाँ सुन सकते थे। हर आवाज़ गुस्से से, दुख से, अनिच्छा और निराशा से भरी हुई थी। यह सुनते ही दर्शक सिहरने से खुद को रोक नहीं सके। जब चमक अंत में फीकी पड़ गई, जब सभी ने अपना सिर झुका लिया और फिर से हवा में घूरने लगे तो उन्हें लगा कि उनकी आत्मा कांप रही है क्योंकि उन्हें ठंडा पसीना आ रहा है। जब उन्होंने हवा में सुंदर आकृति को देखा तो उन्हें अपनी आत्मा की गहराइयों से सम्मान का अनुभव हुआ। कायर और बेकार एक राज्यपाल जो केवल छुपाना जानता है। उन्होंने श्रद्धांजलि एकत्र करने की हिम्मत नहीं की क्योंकि उन्हें हत्याओं का डर था। उसके डोमेन से प्रकाश का एक धमाका ही सब कुछ उलटफेर करने के लिए काफ़ी था। प्राचीन नदी नीलामी, क्रिम्सन मून मंडप, आकाश धूप संप्रदाय और युद्ध में भाग लेने वाली अन्य शक्तियाँ उनके अमर सम्राटों के विशाल बहुमत की मृत्यु हो गई। केवल उनके शिखर स्तर के सम्राट ही रह गए और वे सभी पीछे हटने को विवश हो गए। ज़ाहिर है, पहले जो चीखें गूंज रही थीं, वे उन्हीं की थीं। सभी मध्य चरण और प्रारंभिक चरण के सम्राट सभी मर चुके हैं। बचे हुए शिखर स्तर के सम्राट सभी आदित्य को आतंक में घूरते हुए हाँफ रहे थे। वह इतना शक्तिशाली क्यों था? वह सम्राटों के एक समूह को अपने डोमेन से प्रकाश की एक विस्फोट के साथ मार सकता था। यह बिल्कुल अकल्पनीय था, यह बहुत भयानक था। क्या इसका मतलब यह नहीं था कि आदित्य से पहले समूह के सभी हमले बेकार हैं? जहाँ तक राज्यपाल की जागीर के सिपाहियों की बात है, आदित्य को घूरते समय उनकी आँखों में ऐसा भाव था जैसे वे किसी देवता को देख रहे हों। यह वास्तव में एक ईश्वरीय आकृति थी। आदित्य ने पदभार ग्रहण करते ही तीन पूर्व उपराज्यपालों को दबंग तरीके से मार डाला। वह आत्मा को मारने वाली सुई का उपयोग करके चुपके से हमले के तहत नहीं मरा और अभी अपने डोमेन से प्रकाश के एक विस्फोट ने अमर सम्राटों के एक समूह को मार डाला। यह कितना प्रभावशाली था? क्या इन प्रमुख शक्तियों के लोग बहुत अहंकारी नहीं थे? वे राज्यपाल की जागीर को हे दृष्टि से देखते थे और वास्तव में राज्यपाल की जागीर के विरुद्ध युद्ध चाहते थे। इससे पहले उन सभी ने जानबूझकर उनके लिए मुश्किलें खड़ी की। अभी राज्यपाल की जागीर अंत में गर्व से ऊपर दिख सकती है। दूर से वे लेन देन मंडप के मालिक, जिनके पास प्राचीन नदी नीलामी घर का समर्थन था, वे सभी इतने भयभीत थे कि उनके भावों में भारी बदलाव आया। वे पसीने से तरबतर हो गए क्योंकि उनके दिलों में दहशत भर गई थी। इससे पहले उन्होंने आदित्य का मज़ाक उड़ाने की भी हिम्मत की थी।
जब उन्होंने इस बारे में सोचा तो उन्होंने केवल आतंक को अपने दिलों में कुतरते हुए महसूस किया। सनसनी बेहद भयानक थी। इस बार जरूर कोई बड़ी बात होने वाली थी। इतनी सारी शक्तियों से सेना में शामिल होने के साथ उन्होंने लड़ाई में शामिल होने का साहस भी किया जब उनके प्रतिद्वंद्वी राज्यपाल की जागीर थे। इससे पहले ऐसा नहीं था कि वे ऐसा करने की हिम्मत नहीं करते थे, बल्कि ऐसा इसलिए था क्योंकि पिछले गवर्नर कभी भी अपने अधीनस्थों को पूरी तरह से एकजुट नहीं कर पाए थे। लेकिन आज आखिरकार एक शख्स ने कर दिखाया। नए गवर्नर आदित्य, हालांकि उनका खेती का आधार अधिक नहीं था, लेकिन उनकी युद्ध क्षमता बेहद भयानक थी। उन्होंने अपने मातहतों को एकजुट किया और उन्हें प्राचीन नदी नीलामी हाउस में ले गए। जब उन्होंने ऐसा किया तो उन्होंने पहले से ही इसकी पूरी योजना बना ली थी, इस मामले में व्यवस्था करते हुए जहां अन्य प्रमुख शक्तियां उनके खिलाफ सेना में शामिल हो सकती थीं। प्राचीन नदी नीलामी घर को निशाना बनाकर आदित्य उन सभी को बाहर करना चाहता था जो उसे मारना चाहते थे। लेकिन अगर उसने ऐसा किया तो क्या हुआ? तो क्या हुआ अगर उन्हें कई बड़ी शक्तियों के खिलाफ लड़ना पड़ा? पूरी ताकत के आगे सारी योजनाएं और प्लॉट बेकार थे। आदित्य जो मिड स्टेज तक पहुंच गया है, निसंदेह उसमें इतनी ताकत थी कि वह अत्याचारी हो सकता था जितना वह चाहता था। वह विभिन्न प्रमुख शक्तियों से सभी भूखंडों की अवहेलना कर सकता था। वह कई शत्रु अमर सम्राटों से मिलकर समूह के हमलों की उपेक्षा कर सकता था। उसे रोकने वालों को सीधे मार दिया जाएगा। आदित्य, उत्तरी शहर क्षेत्रों के राज्यपाल के रूप में क्या आप सुनिश्चित हैं कि आप यहाँ की प्रमुख शक्तियों के प्रति इस तरह से कार्य करने जा रहे हैं? प्राचीन नदी नीलामी घर का बूढ़ा आदमी पहले जैसा आत्मविश्वासी नहीं लग रहा था। इस सीट के सिर पर टोपी लगाने की कोई जरूरत नहीं है। आप अभी भी जानते हैं कि यह सीट उत्तरी गवर्नर है। इतने सालों में किसने कभी मेरा सम्मान किया है? आप लोग अच्छी तरह जानते हैं कि आपने मेरे मातहतों के साथ कैसा व्यवहार किया जब वे श्रद्धांजलि लेने गए। इतनी सारी योजनाएं और भूखंड थे, जानबूझकर मेरे गवर्नर की जागीर के लिए मुश्किलें खड़ी कर रहे थे, यहां तक कि पहले बहाने खोजने की कोशिश कर रहे थे। तुम लोग मेरी सेना को धमकाना चाहते थे क्योंकि तुम्हारे पास अधिक ताकत है। क्या आप सभी ने पहले मेरे गवर्नर की जागीर के खिलाफ युद्ध की घोषणा नहीं की थी? इस सीट को खत्म करना चाहते थे। लेकिन स्थिति में अचानक परिवर्तन क्यों? अब मैं तुम सबको क्यों धमका रहा हूं? आदित्य की वाणी अति दबंग थी। उसने अपनी निगाहें हवा में घुमाई। इससे पहले यह आसन मेरे राज्यपाल की जागीर को अपने कर्तव्यों के पालन में बाधा डालने वालों को फांसी देने का आदेश दे चुका था। अभी प्राचीन नदी नीलामी घर ने उनकी सजा को स्वीकार करने से इनकार कर दिया। क्रिम्सन मून पवेलियन और स्काई इंसेंस सेक्ट ने भी पिछले दस वर्षों के दौरान कभी भी कोई योगदान नहीं दिया है और यहां तक कि मेरे गवर्नर की जागीर के खिलाफ लड़ने के लिए अब प्राचीन नदी नीलामी हाउस के साथ सेना में शामिल होने का विकल्प चुना है। ये अक्षम्य अपराध हैं और अब से मैं उत्तरी शहर क्षेत्रों में क्रिम्सन मून पवेलियन और स्काई इंसेंस संप्रदाय के व्यवसायों को सील कर दूंगा। आपके पास जो भी संपत्ति है उसे मेरे गवर्नर की जागीर में स्थानांतरित कर दिया जाएगा, इस तथ्य को पूरा करने के लिए कि आप पिछले दस वर्षों से किसी भी योगदान का भुगतान करने में विफल रहे हैं।
जैसे जैसे उनकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ती गई, अनगिनत लोगों ने महसूस किया कि उनके दिल कांप रहे हैं। यह बहुत पागलपन था। इस बार न केवल प्राचीन नदी नीलामी घर के लिए क्रिम्सन मून मंडप और स्काई इंसेंस संप्रदाय सभी अपने व्यवसायों और संपत्तियों को ले जा रहे थे। इस बार गवर्नर की जागीर शुरू में केवल अपना प्रभुत्व स्थापित करने के लिए प्राचीन नदी नीलामी घर का उपयोग करना चाहती थी। लेकिन क्योंकि दो अन्य प्रमुख शक्तियां इसमें शामिल होना चाहती थीं, वे भी उत्तरी गवर्नर की जागीर का निशाना बन गईं। हाँ, राज्यपाल राज्यपाल की जागीर के अधीनस्थ दहाड़ते हैं। जूली आदित्य ने पुकारा। यहाँ जूली ने जवाब दिया। तीन प्रमुख शक्तियों के अलावा पहले भाग लेने वाली छोटी शक्तियों के अन्य अमर सम्राट हैं। क्या आप उन्हें पहचानते हैं? आदित्य ने पूछा। मैं करता हूं, जूली ने सिर हिलाया। अच्छा, चूंकि वे हमारे गवर्नर की जागीर को काम करने से रोकने की हिम्मत करते हैं, इसलिए जाओ और उनकी सारी संपत्ति जब्त कर लो। अपने आदमियों का नेतृत्व करो और जो विरोध करने की हिम्मत करते हैं उन सभी को बिना दया के मार डालो। आदित्य ने आज्ञा दी। मैं सुनता हूं और पालन करता हूं, जूली ने सिर हिलाया। वह फिर दहाड़ा, भाइयों मेरे साथ आओ। गवर्नर मनोर की शक्ति संरचना अभी भी वही थी। प्रत्येक वाइस गवर्नर एक हजार अधीनस्थों के नियंत्रण में था। अभी जूली के सभी अधीनस्थ उसके साथ क्षेत्र छोड़कर बाहर निकल गए। दुष्ट सम्राट, आदित्य बोला। यहां दुष्ट सम्राट ने उत्तर दिया। एक हजार आदमियों को क्रिम्सन लॉर्ड पवेलियन और स्काई इंसेंस सेक्ट की ओर ले चलो। उनके अधीन व्यवसायों और संपत्तियों को जब्त करें। यदि उनके पास अधिक विशेषज्ञ हैं और विरोध करने का साहस करते हैं तो पहले उन्हें अस्थायी रूप से विलंबित करें और मेरी प्रतीक्षा करें। आदित्य ने जारी रखा। सही, दुष्ट सम्राट ने सिर हिलाया। जब वे क्रिम्सन मून पवेलियन और स्काई इंसेंस सेक्ट के व्यवसायों की ओर दौड़े तो उनके हाथ की एक लहर के साथ एक और हजार अधीनस्थों ने उनका अनुसरण किया। आदित्य, ज्यादा दूर मत जाओ, लाल मंडप वाले भगवान घबराने लगे। उनके मंडप को प्रथम श्रेणी की शक्ति माना जाता था। एक बार ईविल सम्राट अपने व्यवसायों को जब्त करने के लिए जाने के बाद उन्हें स्वाभाविक रूप से इसका विरोध करना पड़ा। हालांकि आदित्य के लौहखून वाले रवैये को देखते हुए जब तक वह विरोध करने की हिम्मत रखता था, इसका मतलब था कि उस पर विद्रोह का अपराध होगा और उसे बिना किसी दया के मार दिया जाएगा। बहुत दूर जाओ, आदित्य ठंडी हंसी। पहले जो कत्लेआम तूने मेरे लिए किया था वो अब क्यों गायब हो गया? चल दर, क्रिम्सन मून मंडप भगवान ने बात की। स्काई इंसेंस संप्रदाय के नेता ने सिर हिलाया। वे दोनों पीछे हट गए, वास्तव में छोड़ना चाहते थे। उनके आसपास कई शिखर स्तर के सम्राट होने के बावजूद उन्होंने आदित्य के खिलाफ लड़ने की हिम्मत नहीं की, जो केवल मध्य चरण में थे। आदित्य का युद्ध कौशल बहुत भयानक था। इससे पहले उसने इतने सारे सम्राटों को नष्ट करने के लिए अपने कानून डोमेन से केवल एक ही हमले का इस्तेमाल किया, जिससे उन पर बहुत गहरी छाप पड़ी। उसकी शक्ति को देखते हुए उनके जैसे शिखर स्तर के सम्राट भी विरोध करने का साहस नहीं करते थे। उन्हें पूरा विश्वास नहीं था कि वे जीतेंगे। चूंकि आप लोग पहले ही मेरे गवर्नर की जागीर के खिलाफ युद्ध में उतर चुके हैं, क्या आपको लगता है कि आप आज इतनी आसानी से यहां से जा सकते हैं? आदित्य ठंडी हंसी, जिससे सबका दिल दहल उठा। वह सभी शिखरचरण के अमर सम्राटों को जाने से रोकना चाहता था। कई विशेषज्ञ बाहर निकले, हवा में उड़ते हुए, भागने की तैयारी करते हुए।
हालाँकि इस वक्त आदित्य की आँखें बेहद डरावनी हो गईं। आकाश में एक जोड़ी विशाल राक्षसी नेत्र प्रकट हुए, उसकी एक दृष्टि मात्र से ही सारा स्थान बदल गया। क्रिम्सन मून मंडप के भगवान और अन्य शिखर चरण के अमर सम्राटों को एक नेत्र तकनीक आयाम में लाया गया था, जिसमें माया की दुनिया आदित्य थी। मैंने पहले ही कहा था, चूँकि तुम लोग युद्ध चाहते थे, चलो सब पीछे रह जाते हैं, लग रहा था आदित्य की आवाज़ शून्य से आई हो। उसके बाद वह शिखरवस्था अमर सम्राटों के सामने हवा में प्रकट हुआ। वह सफ़ेद कपड़े पहने हुए थे, उनके हाथ उनकी पीठ के पीछे बंधे हुए थे, जो एक ऐसी भव्यता को उजागर कर रहे थे जो पीढ़ियों तक बनी रहेगी। हालाँकि उनका साधना आधार केवल मध्य चरण में था, उन्होंने इन अमर सम्राटों को अजेयता की आभा दी। जैसे जैसे उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ती गई, उसके प्रकाश के नियमों की चमक ने सब कुछ रोशन कर दिया, जिससे उसके दुश्मनों की आँखें छलनी हो गईं। असीम ज्योति जगमगा उठी, भीतर विनाशकारी शक्ति समाई हुई। आदित्य ने तब प्राचीन नदी नीलामी घर के बूढ़े आदमी को निशाना बनाते हुए एक देवत्व की मुट्ठी पर मुक्का मारा। बूढ़े आदमी ने उन्मादी ढंग से विरोध किया, लेकिन प्रकाश की मुट्ठी ने सब कुछ भेद दिया, ऐसा कुछ भी नहीं था जो इसे रोक सके। थोड़ी ही देर में उस बूढ़े आदमी की छाती में एक छेद दिखाई दिया, जो आदित्य के वार से आर पार हो गया। बूढ़े आदमी ने अविश्वास के साथ अपनी छाती के छेद को घूरते हुए अपना सिर नीचे कर लिया। उसकी आँखें असीम निराशा और आतंक से भरी थीं। प्राचीन नदी नीलामी घर के ऊपर हवाई क्षेत्र में राक्षसी आँखों की जोड़ी अंत में गायब हो गई क्योंकि तनावपूर्ण वातावरण ने अपने पहले के शांत को वापस पा लिया। आदित्य को हवा में चुपचाप खड़े देखने के लिए ही सभी ने अपना सिर झुका लिया। जहाँ तक शिखरवस्था के कई अन्य अमर सम्राटों की बात है, वे पहले ही लुप्त हो चुके हैं। इस पल में कई लोगों के दिल एक बार फिर हिंसक रूप से धड़क उठे, जैसे उन पर किसी तरह का असर पड़ा हो। वे लुप्त विशेषज्ञ सभी शिखरवस्था के अमर सम्राट थे। यहाँ तक कि शक्तिशाली लिफायर सिटी में शिखरचरण के अमर सम्राटों को एक क्षेत्र का स्वामी माना जा सकता है। वे प्रमुख शक्तियों के भीतर मुख्य स्तंभ हैं। हालाँकि बहुत पहले नहीं, विभिन्न शक्तियों के विभिन्न शिखरचरण अमर सम्राटों को आदित्य द्वारा नष्ट कर दिया गया था, वापस शून्य में बदल दिया गया था। हूँ। कई लोगों ने गहरी सांस ली। वे जानते थे कि उत्तरी नगर क्षेत्रों के ऊपर का आकाश बदलने वाला था। एक बार कमज़ोर और बेकार लगने वाले गवर्नर, जो प्रमुख शक्तियों द्वारा दबा दिए गए थे, ने हज़ारों वर्षों में पहली बार अपने अत्याचारी रवैये को व्यक्त किया था। विभिन्न प्रमुख शक्तियों में से शिखरवस्था के अमर सम्राटों का सफाया कर दिया गया। भविष्य में और कौन ऐसा बनने की हिम्मत करेगा जो बाहर खड़ा हो? प्राचीन नदी नीलामी घर के सभी लोग घबराहट से भरे हुए थे। जैसे ही उनके हृदयों में बड़ी बड़ी लहरें उठने लगीं, उनके शरीर कांपने लगे। वे जानते थे कि प्राचीन नदी नीलामी घर समाप्त हो गया था। आदित्य ने राज्यपाल की जागीर की ताकत का इस्तेमाल उनकी संपत्ति को सील करने और जब्त करने के लिए किया, कोई कुछ नहीं कह पाएगा। इसके अलावा, जो लोग लिफायर एम्पायरियन और जियालन कबीले के बीच की दुश्मनी को समझते थे, वे यह भी जानते थे कि लिफायर एम्पायरन को उत्तरी गवर्नर के रूप में काम करने वाले ऐसे अत्याचारी व्यक्ति की ज़रूरत थी। वह केवल आदित्य को पुरस्कृत करेगा। आखिरकार आदित्य ऐसा एक उचित कारण से कर रहे थे।
इस बात की तो बात ही छोड़ दें कि विजेता हमेशा राजा ही होगा। यदि आदित्य की मृत्यु हो जाती तो स्थिति स्वाभाविक रूप से पूरी तरह से भिन्न होती, विपरीत दिशा में विकसित होती। गवर्नर मनोर के लोग हवा में इस शानदार आकृति को निहारते रहे। उन्होंने केवल अपने हृदय की गहराइयों से असीम श्रद्धा का अनुभव किया। जाओ, नीलामी घर को जब्त कर लो, एक आवाज़ निकली, यह एक वाइस गवर्नर था। बाकी सभी लोग जाग गए और सीधे प्राचीन नदी नीलामी घर में अपना कर्तव्य निभाने के लिए दौड़ पड़े। जगह सील होने के कारण सभी ग्राहकों को जाने के लिए कहा गया। राज्यपाल की जागीर के सैनिक तब यहाँ पहरा देते थे। आज से यह नीलामी घर राज्यपाल की जागीर के स्वामित्व वाला व्यवसाय बन जाएगा। वे स्वाभाविक रूप से फिर से नीलामी शुरू करने में सक्षम होंगे। गवर्नर अतीत में लेन देन मंडप के इन लोगों ने पहले भी हमें बदनाम किया है और उन्होंने कोई योगदान भी नहीं दिया है। हमें उनके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, इस समय एक उपराज्यपाल ने ठंडेपन से बात की। एक क्षण बाद उन लेन देन मंडपों के मालिकों ने महसूस किया कि उनका दिल ज़ोर से कांप रहा था क्योंकि वे आकाश में आदित्य को डर के मारे घूर रहे थे। चूँकि उन्होंने किसी भी तरह का योगदान नहीं दिया, साथ ही साथ वे प्राचीन नदी नीलामी हाउस के पक्ष में थे, जो हमारे गवर्नर की जागीर का विरोध करना चाहते थे। अपराध मूल रूप से हमारे लिए उनकी संपत्ति को भी जब्त करना था। हालाँकि यह सीट चीजों को बहुत दूर नहीं धकेलना चाहती है और आप लोगों को उत्तरी शहर के क्षेत्रों में व्यापार करने से प्रभावित करती है। इसलिए आप सभी को तृतीय स्तरीय शक्तियों में ऊपर उठाने के अलावा आप लोगों को सामान्य दर से पांच गुना अधिक योगदान देना होगा। कोई आपत्ति? आदित्य का लहजा ठंडा था, अपनी निगाहें उन पर फेर रहा था। हम स्वेच्छा से अपनी सजा प्राप्त करते हैं, लेन देन मंडप के मालिकों ने डर से सिर हिलाया। इस समय उन्हें और अधिक दंड न देकर आदित्य को पहले से ही विनम्र समझा जाता था। वे उसकी आज्ञा न मानने का साहस कैसे करेंगे? यदि वे वास्तव में आदित्य को क्रोधित करते थे तो उन्हें उनके व्यवसाय को छीनने के लिए बस एक आकस्मिक बहाना खोजने की आवश्यकता थी। इसके अलावा आज यहाँ मौजूद लोगों के लिए कई व्यवसाय विभिन्न शक्तियों से संबंधित हैं। यह सीट उत्तरी गवर्नर है और स्वाभाविक रूप से उम्मीद है कि आपके सभी व्यवसाय सुचारू होंगे। इस सीट को पचास साल हो गए हैं और मैं अतीत में अपने कार्यों में कमी के लिए सभी से माफी मांगता हूं। हालांकि यह सब पहले ही खत्म हो चुका है। अब से यदि कोई है जो उत्तरी शहरी क्षेत्रों में परेशानी पैदा करने की हिम्मत करता है तो यह सीट शहर के कानूनों के अनुसार व्यक्तिगत रूप से उससे निपटेगी। मैं दया नहीं दिखाऊंगा। आदित्य हवा में खड़ा हो गया और जारी रखा, जो कुछ भी अतीत में हुआ है उसके लिए कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके कार्य शानदार हैं या नहीं, सब कुछ साफ हो जाएगा। यह सीट उन शक्तियों का सहृदय धन्यवाद करती है जो इन सभी वर्षों में करों का योगदान करते रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि हर कोई मेरे राज्यपाल की जागीर में सहयोग कर सकता है और समय पर योगदान का भुगतान कर सकता है। प्राचीन नदी नीलामी हाउस ने जो किया उसका पालन न करें, केवल योगदान देने से बचने के लिए बाएं और दाएं की योजना बनाना। इसके अलावा जिन शक्तियों ने पिछले पचास वर्षों में योगदान नहीं दिया है उसके लिए यह सीट आप सभी को दंडित करने के लिए कोई कार्रवाई नहीं करेगी। हालांकि चूंकि इस सीट ने पहले से ही मेरे दिल को उत्तरी शहर क्षेत्रों को ठीक से प्रबंधित करने के लिए निर्धारित किया है, मुझे आशा है कि आप सभी वर्षों से जो भुगतान नहीं कर रहे हैं उसका भुगतान करने के लिए आत्मजागरूकता हो सकती है।
ये लोग तुरंत आदित्य की मंशा समझ गए। मैं तुम्हें हर उस चीज़ के लिए दंडित नहीं करूँगा जो अतीत में हुई है, लेकिन यह सबसे अच्छा है कि तुम सब कुछ आत्मजागरूकता रखो और जो भुगतान करना चाहिए था उसका भुगतान करो। यदि नहीं तो जब भविष्य में फिर से कुछ होता है तो मुझे कोई दया न दिखाने का दोष न दें। उनके शब्द शांत लग रहे थे, लेकिन उनमें काफ़ी खतरनाक शक्ति थी। इस तथ्य के अलावा और कोई कारण नहीं था कि आदित्य इतना शक्तिशाली था कि वह प्राचीन नदी नीलामी घर, क्रिम्सन मून पवेलियन और स्काई इंसेंस सेट को दंडमुक्ति के साथ पार कर सके। किसी को पता होना चाहिए कि ये तीनों प्रमुख शक्तियाँ थीं, लेकिन वह केवल अपने आप पर निर्भर होकर इतने शिखर स्तर के अमर सम्राटों को मार सकता था। और किसने बाहर निकलने और उसे भड़काने की हिम्मत की? मैंने काफ़ी कहा है। यह सीट पहले मेरी विदाई लेगी। यह स्थान अपने माथतों को संभालने के लिए छोड़कर आदित्य बोलकर सीधे चले गए। वह अब क्रिम्सन मून मंडप और स्काई इंसेंस संप्रदाय के मुख्यालय की ओर बढ़ रहा था। आखिरकार ये दोनों प्रथम श्रेणी की शक्तियाँ थीं और इनकी नींव गहरी थी। भले ही दुष्ट सम्राट व्यक्तिगत रूप से अपने माथतों को वहाँ ले गया हो, फिर भी वह चीज़ों को संभालने में सक्षम नहीं हो सकता है। इसलिए आदित्य को सहारा देने के लिए वहाँ जाना पड़ा। भूकंप के स्तर की हलचल से उत्तरी शहर के क्षेत्र हिल गए। इसके कारण हुए झटके पूरे उत्तरी शहर क्षेत्रों में तेज़ी से फैल गए और यहाँ तक कि लिफायर सिटी के अन्य हिस्सों तक भी फैल गए। प्राचीन नदी नीलामी घर की घटना बहुत ही चौंकाने वाली थी। यह एक निश्चित परिप्रेक्ष्य में एक प्रतीक था। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह किस तरह का तूफ़ान होगा। काफ़ी देर तक शहर में हर कोई इसी बात को लेकर चर्चा करता रहा। स्वाभाविक रूप से कई ऐसे भी थे जो जियालन कबीले पर ध्यान दे रहे थे। हालाँकि जियालन कबीला कभी भी गवर्नर किन के साथ सीधे सतह पर आमने सामने नहीं हुआ था, लेकिन हर कोई यह समझता था कि उत्तरी क्षेत्रों के पिछले गवर्नर इतने लो प्रोफ़ाइल क्यों थे क्योंकि उन्हें अपने जीवन और जियालन कबीले के प्रभाव का डर था। जियालन कबीले की ताकत इतनी महान थी कि इसने गवर्नर की जागीर पर निराकार दबाव डाला। उन्हें व्यक्तिगत रूप से कार्य करने की भी कोई आवश्यकता नहीं थी। ठीक उस लड़ाई की तरह जो आदित्य के पद संभालने के तुरंत बाद हुई थी। हालाँकि कोई भी यह जांचने में कामयाब नहीं हुआ कि आत्मा को मारने वाली सुई कहाँ से आई, हर कोई अपने दिल में इसका उत्तर स्पष्ट रूप से जानता था। अगर आदित्य कमज़ोर होता तो इतने साल पहले ही उसकी मौत हो जाती। वह आज तक कैसे रहता होगा? कबीले के खिलाफ युद्ध के लिए उनकी घोषणा माना गया। उन्होंने अपनी जीत का इस्तेमाल जियालन कबीले के चेहरे पर जोरदार प्रहार करने के लिए किया। अगला, आदित्य के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने के लिए जियालन कबीला क्या करेगा? तीन प्रमुख शक्तियों को अपने कब्जे में लेने और उनके व्यवसायों को जब्त करने के मामले ने उत्तर में कई अन्य शक्तियों को झटका दिया। राज्यपाल की जागीर कार्रवाई का अंतिम परिणाम जल्द ही सामने आ गया। उस दिन के बाद राज्यपाल की जागीर अत्यंत जीवंत हो उठी। अलग अलग शक्तियों के कई लोग क्रमशः अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए आए, उन्होंने अब चीज़ों को विलंबित करने का साहस नहीं किया। इसके अलावा, उन शक्तियों के लिए जिन्होंने पिछले पचास वर्षों में कुछ भी नहीं सौंपा है, उन सभी ने श्रद्धांजलि का एक एक अंश दिया जो उन्हें देना चाहिए था। वास्तव में कुछ शक्तियों के लिए उनके द्वारा दिए गए श्रद्धांजलि के अलावा उन्होंने और भी अधिक भुगतान किया। लिफायर सिटी के नियमों के अनुसार ये अतिरिक्त श्रद्धांजलि कथित तौर पर संबंधित क्षेत्र के लॉर्ड गवर्नर को निजी तौर पर दी जाती थी। उन्हें लिफायर एम्पायरियन को सौंपने की कोई ज़रूरत नहीं थी।
ज़ाहिर है इन शक्तियों को चिंता थी कि कहीं आदित्य बदला न ले ले। यही कारण है कि उन्होंने इस तरह के तरीके अपनाए, इस उम्मीद में कि वह इसे स्वीकार कर लेंगे। यह बात जानने के बाद आदित्य ने स्वाभाविक रूप से सब स्वीकार कर लिया। चूँकि लोग उसे अतिरिक्त संसाधन देने को तैयार थे तो वह इसे अस्वीकार क्यों करेगा? स्वीकार करने से ही ये शक्तियाँ सहज महसूस करेंगी। यदि वह उन्हें लौटा देता तो निश्चित रूप से उन शक्तियों के स्वामित्व वाले व्यवसायों में हर दिन भय बना रहता। इससे आदित्य को एहसास हुआ कि अधिकार होना वास्तव में उत्कृष्ट था। यह विशेष रूप से उन लोगों के लिए था जिनकी त्वचा काफ़ी मोटी थी। वे अधिक खेती के संसाधनों को हासिल करने के लिए सीधे अपने अधिकार का उपयोग कर सकते हैं। जेडवेव मंडप दैवीय हथियारों के लिए एक लेन देन का मैदान था। उनके पीछे एक कुलीन कबीला था। कुलीन कबीला शक्तिशाली माना जाता था और एक ऐसी शक्ति से संबंधित था जो हथियार बनाने पर केंद्रित थी। वे अत्यंत धनवान थे और उनके पास अनेक सम्राट श्रेणी के शस्त्र थे। और जेडवेव पवेलियन ठीक वही जगह थी जहाँ यह कुलीन कबीला खेती के संसाधनों और विभिन्न फोर्जिंग सामग्री के बदले में अपने हथियार बेचता था। इस समय जेडवेव मंडप में एक बूढ़ा व्यक्ति दिखाई दिया। इस जगह के प्रभारी पर्यवेक्षक तुरंत आगे बढ़े और सम्मानपूर्वक अभिवादन किया, मैं कबीले के नेता को अपना सम्मान देता हूँ। यंग मास्टर कहा है? बूढ़े ने ठंडेपन से पूछा। यंग मास्टर है। पर्यवेक्षक की आँखों में बचाव के संकेत दिखाई दिए जैसे ही उसने घेरा और हक किया। क्या आप लोग अभी तक श्रद्धांजलि देने के लिए राज्यपाल की जागीर में गए हैं? बूढ़ा पूछता रहा। अभी तक कोई नहीं। यंग मास्टर ने कहा कि किसी को भी उसे परेशान करने की अनुमति नहीं है। पर्यवेक्षक घबराहट से भर गया। क्या आप जानते हैं कि प्राचीन नदी नीलामी घर का क्या हुआ? बूढ़े ने फिर पूछा। हम पर्यवेक्षक ने सिर हिलाया। अभी उन विशेषज्ञों के अलावा जो बंद कमरे में एकांत में थे, इतने बड़े मामले के बारे में हर कोई कैसे नहीं जान सकता था। तो फिर आपने युवा मास्टर को वहाँ जाने और श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए क्यों नहीं कहा? बूढ़े ने फिर पूछा। सुपरवाइजर के पसीने छूट चुके थे। उसके बाद बूढ़े व्यक्ति ने उसे बाईपास किया और सीधे जेडवेव पवेलियन के पिछवाड़े की ओर चल दिया। इस जगह ने अमर भावना को अवरुद्ध कर दिया। वह ज़बरदस्ती अंदर घुस गया और एक क्षण बाद गुस्से में एक आवाज़ निकली, कौन इतना दुस्साहसी होने की हिम्मत करता है? टकराना अंदर से चीख पुकार मचने से कमरे का दरवाज़ा फट गया। बूढ़े आदमी ने कमरे में कदम रखा और उसके बाद उसने फर्श पर केवल कपड़ों की गंदगी देखी और कुछ नंगी युवतियाँ उसे डर से घूर रही थीं। उनके शरीर गोरे और आकर्षक थे और लड़कियों की इस टोली के केंद्र में अमर राजा के राज्य में साधना आधार वाला एक युवक देखा जा सकता था। इस समय वह इतना भयभीत था कि वह पीला पड़ गया। पिताजी, आप यहाँ क्यों आए हैं? श्रद्धांजलि संग्रह की तिथि आ गई है। आप भुगतान करने के लिए राज्यपाल की जागीर में क्यों नहीं जा रहे हैं? बूढ़े ने शांति से पूछा। पिताजी, मैं अभी भी सोचता था कि कुछ महत्वपूर्ण है। राज्यपाल की जागीर कचरे से भरी है। क्या हमें कोई योगदान देने की भी आवश्यकता है? अतीत में हर बार जब वे लेने आते थे तो आपका बेटा उन्हें बाहर फेंक देता था। अगर वे इस बार फिर आए तो मैं उन्हें सीधे खदेड़ दूँगा। यह कहते हुए युवक ने चुपचाप राहत की सांस ली। उसे अभी भी लगा कि कुछ बड़ा हुआ है।
तो यह पता चला कि यह इतनी मामूली बात थी। बूढ़े आदमी से एक हिंसक आभा निकली। उसने एक कदम आगे बढ़ाया, जिससे एक गड़गड़ाहट की आवाज़ निकली जैसे लकड़ी का बिस्तर जिस पर युवक लेटा हुआ था, बिखर गया। डर के मारे चीखने चिल्लाने के कारण सभी युवतियाँ फर्श पर गिर गईं। वे सभी बूढ़े आदमी से निकलने वाले ठंडे इरादे को महसूस कर सकते थे। आप सभी बाहर निकलो, बूढ़ा गुस्से से दहाड़ा। वे आनन फानन में अपने कपड़े समेटे और दयनीय तरीके से भाग खड़े हुए। क्योंकि उनके पास अपने कपड़े पहनने का समय नहीं था, इस तरह से भागते हुए उन्होंने कई लोगों को बाहर एक दृश्य दावत दी। इसके बाद कमरे के अंदर से दर्द की चीख निकली। सुपरवाइजर ने आँखें बंद कर लीं। उनके इस युवा गुरु के पास साधना में घटिया प्रतिभा थी। कबीले के नेता ने उन्हें जेडवेव मंडप का प्रबंधन करने के लिए यहाँ लाया था, लेकिन उन्हें केवल महिलाओं के साथ आनंद लेने की परवाह थी। वह कभी भी कुछ नहीं होगा। कुछ ही समय बाद विशेषज्ञों की एक टीम जेडवेव पवेलियन से निकली, जो अपने साथ बड़ी मात्रा में योगदान लेकर आई, जिसमें वह योगदान भी शामिल था जो वे पिछले दस वर्षों के दौरान भुगतान करने से चूक गए थे, जब वे उत्तरी गवर्नर की जागीर की ओर जा रहे थे। जेडवेव मंडप के लिए ही नहीं। ऐसा ही दृश्य उत्तरी शहर क्षेत्रों की विभिन्न प्रमुख और छोटी शक्तियों में भी हुआ। अकेले उस लड़ाई ने उत्तरी शहर क्षेत्रों की पिछली स्थिति को पूरी तरह से बदल दिया। कोई और नहीं था जिसने अंशदान का भुगतान न करने का साहस किया हो। कुछ समय के लिए भुगतान करने के लिए गवर्नर की जागीर की ओर जाने की पहल करने वाली शक्तियों की संख्या शहर के अन्य क्षेत्रों से भी आगे निकल गई थी। अगले कुछ समय तक आदित्य राज्यपाल की जागीर में रहे और बाहर नहीं गए। उत्तरी शहर के क्षेत्रों की विभिन्न बड़ी और छोटी शक्तियों ने पिछले दस वर्षों के योगदान के लिए आने और भुगतान करने की पहल की। श्रद्धांजलि लेने के लिए मूल रूप से राज्यपाल की जागीर के लोगों को बाहर जाने की कोई आवश्यकता नहीं थी। वास्तव में आदित्य ने उन्हें श्रद्धांजलि संग्रह के लिए न जाने का आदेश भी दिया। इस तरह इसने वास्तव में उस दबाव को बढ़ा दिया जो उत्तरी शहर क्षेत्रों में शक्तियाँ महसूस कर रही थीं। किसी की हिम्मत नहीं थी कि आकर पैसे चुकाए। जागीर में जूली एक रिपोर्ट बनाने के लिए आया था। वह आदित्य के सामने खड़ा हो गया, अपने दिल में एक हज़ार भावनाओं को महसूस कर रहा था क्योंकि वह अपने सामने सुंदर युवक को देख रहा था। इसके बाद उसने एक बार बर्बर सम्राट को यह कहते हुए सुना कि वह आदित्य को मारना चाहता है। अब दसियों साल बीत चुके हैं और आदित्य पहले से ही इतना मज़बूत था। वह अमर सम्राट क्षेत्र में एक देवता की तरह था। यहाँ तक कि दुष्ट सम्राट ने भी स्वीकार किया कि वह आदित्य के बराबर नहीं था, वह बहुत हीन था। यदि अतीत में आदित्य के पास युद्ध करने का इतना कौशल था तो शायद ये कियानियों को बंदी नहीं बनाया गया होता और जियालन नरेश पहले ही एक मृत व्यक्ति बन गया होता। आशा करते हैं कि आदित्य आगे बढ़ना जारी रख सकता है, केवल तभी जब वह लिफायर एम्पायरियन के स्तर तक पहुंचेगा, उसके पास ये कियानियों को बचाने का मौका होगा। कैसा है? आदित्य ने पूछा। उत्तरी शहर क्षेत्रों की विभिन्न शक्तियों ने योगदान देना समाप्त कर दिया है। पिछले दस वर्षों के दौरान उनके द्वारा भुगतान नहीं किए गए योगदान की राशि को भी शामिल किया गया था, जूली ने जवाब दिया। उस लड़ाई की धमकी देने वाली शक्ति बहुत मज़बूत थी। लड़ाई के दौरान बीस से अधिक अमर सम्राट गिर गए थे, जिनमें कई शिखर चरण वाले भी शामिल थे। कौन अब भी विरोध करने की हिम्मत करेगा?
ओह, आदित्य की आँखें चमक उठीं, क्या उन शक्तियों ने भुगतान किया? मह सतह पर जियालन कबीले के स्वामित्व वाली शक्तियों ने भी पूरी तरह से भुगतान किया है, जिसमें पिछले दस वर्षों से भुगतान नहीं किए गए योगदान भी शामिल हैं। उन्होंने कोई परेशानी नहीं की। जूली ने सिर हिलाया। जियालन कबीले आदित्य बुदबुदाया। उसकी आँखों में एक ठंडी रोशनी झिलमिला उठी। ऐसा शत्रु तब भयानक था। वे ऊपरी तौर पर आपके साथ कुछ नहीं करेंगे और आपको उनसे निपटने का कोई बहाना नहीं देंगे। लेकिन साय में उनकी हत्या का इरादा हर जगह था, लेकिन आप उनकी छाया का एक संकेत भी नहीं पा सकते। भविष्य में जियालन कबीले के बारे में अधिक सावधान रहें, आदित्य ने निर्देश दिया। हम जूली ने सिर हिलाया। वह स्वाभाविक रूप से समझ गया कि जियालन कबीला कितना खतरनाक था। जियालन कबीला एक जहरीले सांप की तरह था। जहाँ तक उनके योगदान का सवाल है, जियालन कबीले की संपत्ति को देखते हुए इसे वास्तव में कुछ भी नहीं माना जाता था। हमारे अधीनस्थों की संख्या बहुत कम है। क्या हमें और भर्ती करनी चाहिए? जूली ने पूछा। हालाँकि वर्तमान में गवर्नर की जागीर की प्रतिष्ठा बहुत अधिक थी, जूली कैसे नहीं समझ सकते थे कि आदित्य ही वह व्यक्ति था जिसने यह सब किया था। अगर वह काफी मजबूत नहीं होता तो क्या मौजूदा स्थिति ऐसी होती? प्राचीन नदी नीलामी घर में लड़ाई ने जूली को महसूस कराया कि राज्यपाल की जागीर में वर्तमान में विशेषज्ञों की संख्या बहुत कम थी। वे बहुत कमजोर थे। किसी भी प्रथम श्रेणी की शक्ति के पास अपने गवर्नर की जागीर का मुकाबला करने के लिए पर्याप्त ताकत होगी। उनके अमर सम्राटों की संख्या बहुत कम थी। एक बार आदित्य के चले जाने के बाद गवर्नर की जागीर को कोई खतरा नहीं होगा। वह राज्यपाल की जागीर का विस्तार करने, उसकी ताकत बढ़ाने का अवसर भी ले सकता है। वास्तव में आदित्य ने सिर हिलाया, लेकिन जल्द ही उसकी भौहें तन गईं। उन्होंने फिर जारी रखा, लेकिन कोई जल्दी नहीं है। लिफायर पैलेस से मेरे लौटने की प्रतीक्षा करें। लिफायर एम्पायरियन द्वारा मुझे 10 परसेंट श्रद्धांजलि देने के बाद हमें भर्ती की घोषणा करनी चाहिए। ऊँची खेती वाले मूर्ख नहीं हैं। वे स्वाभाविक रूप से समझते हैं कि अगर वे अब राज्यपाल की जागीर में प्रवेश करते हैं तो यह उतना सुरक्षित नहीं होगा जितना कि सतह पर दिखता है। खेती के संसाधन ही ऐसी चीजें हैं जो उन शक्तिशाली विशेषज्ञों को आकर्षित कर सकती हैं। एक बिंदु भी है। जब आप लोगों की भर्ती कर रहे हों तो दुष्ट सम्राट को उपस्थित होना होगा। क्या तुम मेरा मतलब समझते हो? आदित्य बोला। जूली की आँखें चमक उठीं, उन्होंने फिर सिर हिलाया। मैं समझता हूँ, जासूसों के लिए हम में घुसपैठ करना आसान है, लेकिन बहुत से लोग निश्चित रूप से दुष्ट सम्राट को अपने दिमाग में आने देने के लिए तैयार नहीं होंगे। हम केवल एक ही सवाल पूछेंगे और हम यह कहते हुए प्रतिज्ञा कर सकते हैं कि हम उनके अन्य रहस्यों की जाँच नहीं करेंगे। अगर वे इसे स्वीकार करने से इनकार करते हैं तो हम उन्हें भर्ती भी नहीं कर सकते। आदित्य बोला। जूली ने सिर हिलाया। इसके बाद वह मुड़ा और चला गया। जूली के जाने के बाद आदित्य के चेहरे पर चिंतन के भाव थे। उन्हें न केवल जियालन कबीले से सावधान रहने की जरूरत थी, बल्कि उन्हें लिफायर पैलेस की स्थिति के बारे में भी सोचना था। अगर उत्तरी गवर्नर की जागीर ताकत में फैल गई तो क्या होगा अगर एक दिन लिफायर एम्पायर उससे निपटना चाहता है?
केवल एक आदेश से भाले का सिरा उसकी और उसके आदमियों की ओर इंगित किया जा सकता था। तब उसे क्या करना चाहिए? इन सभी मामलों के बारे में पहले से सोचना और तैयार रहना होगा। लिफायर पैलेस में पाँचों गवर्नर एक बार फिर लिफायर एम्पायरियन के निवास के सुंदर प्रांगण में एकत्रित हुए। उनके चारों ओर सुंदर दासियाँ थीं। हालाँकि अब जो बात अलग थी, वह यह थी कि माहौल कुछ अजीब सा था। पिछले दस वर्षों में उत्तरी गवर्नर आदित्य इतना लो प्रोफ़ाइल था कि यह भयानक था। वह वास्तव में दिखाई नहीं देता था और हर बार जब वह यहाँ आता था तो उसे उसके बारे में बुरा बोलने वाली उपहासपूर्ण आवाज़ें सुनाई देती थीं। यह विशेष रूप से केंद्रीय गवर्नर शिया हो के संबंध में था। हर बार जब उसने आदित्य का मज़ाक उड़ाया तो उसने कोई दया नहीं दिखाई। हालाँकि इस बार अन्य चार राज्यपालों ने स्पष्ट रूप से उत्तरी शहर क्षेत्रों की स्थिति के बारे में पहले ही जान लिया था। अकेले आदित्य ने अजेयता के साथ इतने सारे अमर सम्राटों को अपने रास्ते से हटा दिया। हालाँकि वे व्यक्तिगत रूप से लड़ाई के गवाह नहीं थे, लेकिन वे कल्पना कर सकते थे कि आदित्य कितना अत्याचारी होगा। अतीत में गवर्नर शिया हो ने हमेशा आदित्य को नीचा दिखाया और उनका अपमान किया। उत्तर में इस घटना की खबर फैलने के बाद यह उनके चेहरे पर तमाचा मारने जैसा था। आदित्य ने भले ही कुछ नहीं कहा, लेकिन माहौल अब भी थोड़ा अजीब सा लग रहा था। पाँचों राज्यपाल एक दूसरे से दूर अपने अपने स्थान पर बैठे। आदित्य सफ़ेद कपड़े पहने हुए था। उसने चुपचाप अपनी चाय के स्वाद का आनंद लिया जबकि जिया हो ने शराब पी ली। जिया हो ने कुछ नहीं कहा, लेकिन उसके चेहरे की रेखाएँ टेढ़ी हो गई थीं। ऐसा लग रहा था कि वह बहुत दुखी है। जिया हो के पास स्वाभाविक रूप से नाखुश होने का एक कारण था। पिछले दस वर्षों के दौरान सम्राट मंडप की घटना ने उनके केंद्रीय गवर्नर की जागीर को निंदनीय अफवाहों से भर दिया। पर्पल मून इमोर्टल एम्परर व्यक्तिगत दासियों में से एक जिसने लिफायर एम्पायरियन का अनुसरण किया, ने व्यक्तिगत रूप से उसे चीज़ों को साफ़ करने के लिए कहा। उसके बाद सम्राट मंडप का विकास अजय हो गया और अब केंद्रीय शहर क्षेत्रों में सबसे बड़े लेन देन के मैदानों और नीलामी घरों में से एक बन गया था। दित्यान के लिए चीज़ें बेहद समृद्ध थीं और हर बार जब वह लोगों को यह कहते हुए सुनता था कि ग्रैंडमास्टर दितियान ने नीलामी के लिए एक और दिव्य खजाना तैयार किया है तो जियाहो बेहद दुखी महसूस करेगी। अभी आदित्य, जो हमेशा उसके द्वारा अपमानित किया गया था, अंत में उठ खड़ा हुआ था। यह अफवाह थी कि पिछले दस वर्षों में जितनी भी भेंटें एकत्र करने से चूक गए थे, वे सभी इस बार एक झटके में एकत्र कर ली गईं। उत्तर में किसी भी शक्ति ने भुगतान न करने का साहस नहीं किया। उन्होंने ऐसा करने के लिए केवल पचास वर्षों का उपयोग किया और अभी उन्होंने अमर सम्राट साम्राज्य के मध्यचरण को भी पार कर लिया था। ब्यूटी जियो ने अपनी ठुड्डी को ऊपर कर लिया। उसकी खूबसूरत आँखें आदित्य को घूर रही थीं और मुस्कुराईं, आप अधिक से अधिक सुंदर हो रहे हैं। अतीत में जब भी वह आदित्य की प्रशंसा करती, यिन क्यू उसका अपमान करने लगती। लेकिन इस बार यिन क्यू ने चुपचाप अपनी चाय की चुस्की लेते हुए आदित्य की तरफ़ देखा। मैंने दस वर्षों के लिए गवर्नर किन को आमंत्रित किया है। आप कभी भी मेरे दक्षिणी गवर्नर की जागीर में मुझसे मिलने क्यों नहीं आए? ब्यूटी जियो की आँखें कोमल आकर्षण से चमक उठीं, आसानी से दूसरों की आत्मा को झकझोरने में सक्षम थीं। मैं इन वर्षों के दौरान अपनी खेती में व्यस्त रहा हूँ। गवर्नर जियो, कृपया अपराध न करें।
आदित्य मुस्कुराया। अब आप पहले से ही अमर सम्राट साम्राज्य के मध्य चरण में हैं, आपको अपने आप को व्यस्त करना चाहिए, है ना? आप कब आने के लिए स्वतंत्र होंगे? ब्यूटी जियो व्यापक रूप से मुस्कुराई, बिल्कुल भी विवेकहीन नहीं। अगर कोई मौका है तो मैं निश्चित रूप से आगे बढ़ूँगा, आदित्य मुस्कुराया। यदि आप आने को तैयार हैं तो आप मेरे घर को अपने घर की तरह मान सकते हैं। ब्यूटी जियो खिलखिला उठी, उसकी आवाज में एक बेहद स्पष्ट संकेत था कि आदित्य उसके साथ जो चाहे कर सकता है। यिन क्यू पीला पड़ गया, उसने आदित्य को नाखुश से देखा। यह घटिया फूहड़ आदित्य को अपनी पहल पर फुसलाती रही। उसके लिए उसने उसे पाने के लिए अपने सभी प्रयास किए, लेकिन ब्यूटी जियो ने हमेशा उसे अनदेखा किया। गवर्नर किन, आप मेरे शहर क्षेत्र में टहलने के लिए भी आ सकते हैं यदि आप स्वतंत्र हैं, लिनबाह से। उसने केवल वही किया जो उसे करना चाहिए था। इसके अलावा उन्होंने वास्तव में ऐसा करने के लिए कुल पचास वर्षों का उपयोग किया। क्या आप सभी को इस तरीके से कार्य करने की आवश्यकता है? जिया हो ने ठंडेपन से बात की, उसका स्वर असंतोष से भरा हुआ था। लिनबा ने शुरू किया, उसने आदित्य पर एक नजर डाली मुस्कुराते हुए और जिया हो के शब्दों पर कोई टिप्पणी नहीं की। ब्यूटी जियो और यिन क्यू आदित्य की तरफ देखते हुए मुस्कुराए, केवल यह देखने के लिए कि चाय का प्याला धीरे धीरे नीचे रखने से पहले वह अपनी चाय की चुस्की ले रहा था। उसके होठों पर एक अजीब सी मुस्कुराहट थी, उसकी या उसके अवतार डितियान की परवाह किए बिना इस जिया हो ने उन दोनों को कोई चेहरा नहीं दिया। अतीत में वह एक लो प्रोफाइल रखना चाहता था और चीजों को हलचल नहीं करना चाहता था, लेकिन यह जिया हो अभी भी हमेशा की तरह अहंकारी थी। कितना अफसोस है। मेरे किन के पास खेती का आधार बहुत कम है और इससे पहले कि मैं उत्तरी शहर क्षेत्रों को बसाने में महल के स्वामी की सहायता कर सकूं, मुझे पूरे पचास साल बिताने पड़े। गवर्नर जिया हो के प्रभाव को देखते हुए मुझे यकीन है कि आप पहले से ही अपने शहर क्षेत्र पर बिना किसी चुनौती के शासन कर सकते थे, जब आपके पास एक मध्यचरण अमर सम्राट खेती का आधार था। उत्तरी क्षेत्र हमेशा अराजक रहा है, लेकिन महल के स्वामी गवर्नर जिया हो को वहां नहीं भेजना चाहते थे। ऐसा इसलिए होना चाहिए क्योंकि उसे डर था कि वह गवर्नर जिया हो की महान प्रतिभा को बर्बाद कर देगा। आदित्य व्यंग्य से बोला, हर कोई सुन सकता था कि वास्तव में उसके शब्दों का क्या मतलब था। जिया हो ने आदित्य पर अपनी निगाहें गड़ा दी, इतना अस्पष्ट रूप से बोलना बंद करो। यह तो बस शुरुआत है, अगर आप इतनी आसानी से संतुष्ट हो जाते हैं तो आप बड़ी चीजें कैसे हासिल कर सकते हैं? मेरी तुलना गवर्नर जिया से कैसे की जा सकती है? केंद्रीय शहर क्षेत्रों में आपका हर चीज पर नियंत्रण होता है। आप क्या पूरा नहीं कर सकते? यहां तक कि उस वर्ष के दौरान जब आपके मध्य शहर क्षेत्रों में सम्राट मंडप स्थापित किया गया था, गवर्नर जिया हो इतने उदात्त थे कि उन्होंने इसके बारे में परवाह भी नहीं की। एक कर्कश आवाज के साथ जिया हो के हाथ में शराब का प्याला बिखर गया, उसके द्वारा कुचल दिया गया। मेज पर अपनी हथेली पटकते ही उसकी आंखें बर्फीली हो गईं। क्या तुम मुझे उत्तेजित कर रहे हो? टकराना। आदित्य ने भी अपनी हथेली मेज पर पटक दी क्योंकि उससे ठंडे इरादे निकल रहे थे। गवर्नर जिया हो ने कई वर्षों तक मेरा मजाक उड़ाया और अपमान किया, लेकिन मैंने इसे दिल पर नहीं लिया। अब मैं तुमसे एक वाक्य भी नहीं बोल सकता हूं। बोलने से इसका मतलब है कि मैं आपको भड़का रहा हूं। गवर्नर जिया हो, आपको क्या लगता है कि आप कौन हैं?
आप क्या चाहते हैं? जिया हो की नज़र ठंडक से चमक उठी। आदित्य ने अपनी आँखें सिकोड़ लीं, भीतर से आकर्षण के साथ एक बुरी मुस्कान झिलमिला उठी। गवर्नर जिया, आपने हमेशा मुझे किन को नापसंद किया है? हमारे पास लड़ाई क्यों नहीं है? हारने वाला गवर्नर के रूप में अपना पद छोड़ देगा और लिफायर सिटी से बाहर निकल जाएगा। उपस्थित सभी लोग शुरू हो गए, ब्यूटी जियो की आँखों में रोशनी और भी तेज हो गई। आदित्य उसके नज़रिए से और ज़्यादा हैंडसम होता जा रहा था। लिनबा और यिन क्यू ने भी आदित्य को घूर कर देखा। इस साथी ने वास्तव में जिया हो को चुनौती देने का साहस किया। शिया हो की अभिव्यक्ति भयावह हो गई। एक मध्य चरण के अमर राजा ने वास्तव में उसे चुनौती दी थी। यह तथ्य कि ऐसा हुआ था, उसके लिए पहले से ही एक शर्मनाक घटना मानी गई थी। इसका मतलब यह था कि आदित्य ने स्पष्ट रूप से उसे तिरस्कार में पकड़ रखा था। मैं उपकृत करने के लिए खुश हूँ, जिया हो ठंडेपन से बोली। क्या तुम लोगों ने काफ़ी बकवास की है? डांट के स्वर से भरी आवाज़ निकली। उसके बाद सभी ने जुगे जियोंग को हॉल में टहलते हुए देखा। ग्रैंड गवर्नर हर कोई खड़ा हुआ और जुगे जियोंग के लिए ताली बजाई। तुम दोनों में वास्तव में यहाँ महल के स्वामी के निवास में परेशानी पैदा करने की हिम्मत है, जुगे जियोंग ने ठंडी सांस ली। आपके अंदर थोड़ा गुस्सा होना अच्छा है। साथ ही इस बार आदित्य ने खूब कमाल दिखाया है। यदि उसमें कुछ क्रोध नहीं है तो वह मेरे लिए उत्तरी नगर क्षेत्रों को कैसे बसा सकता है? द लिफायर एम्पायरियन की आवाज़ गूंज उठी। उसके बाद वह अपने साथ अपनी दो निजी दासियों के साथ हॉल में दाखिल हुआ। आदित्य और अन्य गवर्नर तुरंत खड़े हो गए जब उन्होंने लिफायर एम्पायरियन को देखा और अभिवादन किया, आपके अधीनस्थ महल के स्वामी को हमारा सम्मान देते हैं। द लिफायर एम्पायर ने अपना हाथ लहराया। वह आदित्य पर मुस्कुराया, आदित्य, यह वास्तव में उत्तरी शहर क्षेत्रों में अच्छी तरह से किया गया काम है। मुझे यकीन है कि इस बार आपकी फ़सल अच्छी रही होगी। महल के स्वामी को रिपोर्ट करते हुए उत्तरी क्षेत्रों की विभिन्न शक्तियों ने स्वेच्छा से उन श्रद्धांजलियों का भुगतान किया जो वे पिछले दस वर्षों से नहीं दे रहे थे। साथ ही कई शक्तियों ने निजी तौर पर मुझे अतिरिक्त संसाधन दिए। आदित्य ने ईमानदारी से बताया, उनका कुछ भी छिपाने का कोई इरादा नहीं था। चूँकि उन्होंने निजी तौर पर आपको संसाधन दिए हैं, इसकी रिपोर्ट करने की कोई आवश्यकता नहीं है। जब तक योगदान में कोई समस्या नहीं है, तब तक चीज़ें ठीक रहेंगी। यह सोचने के लिए कि आप इतनी तेज़ी से मध्य अवस्था में पहुँच गए, आपकी साधना गति वास्तव में मुझे चौंका देती है। भविष्य में आपके पास निश्चित रूप से बड़ी उपलब्धियाँ होंगी, द लिफायर एम्पायर अपनी तारीफों में कंजूस नहीं था। क्या आपके पास कोई अनुरोध है? मुझे देखने दो कि क्या मैं उन्हें पूरा कर सकता हूँ। यह कुछ ऐसा माना जाता है जो आपके अधीनस्थ को करना चाहिए, मैं कोई अनुरोध करने की हिम्मत कैसे करूँगा, आदित्य विनम्रता से बोला। उसने फिर जारी रखा, यह सिर्फ़ इतना है कि इस अधीनस्थ को ये कियान्यू से मिले हुए कई साल हो गए हैं, क्या मैं उम्मीद कर सकता हूँ कि महल के स्वामी मुझे उससे मिलने के लिए आपकी अनुमति देंगे? इतने साल हो गए हैं, लेकिन आप अभी भी भावनाओं से जुड़े हुए हैं, आपके जैसा आदमी देखना वास्तव में दुर्लभ है।
मैं स्वाभाविक रूप से आपको बाधित नहीं करूँगा। बाद में मैं तुम्हें वहाँ लाने के लिए प्रोटेक्टर चेन को बुला लूँगा। द लिफायर एम्पायर मुस्कुराया और सिर हिलाया। ऐसा लग रहा था जैसे उसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा हो। लिफायर एम्पायर के विचारों का कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता था। हर कोई कृपया बेझिझक बैठें। बस मेरी दासियों को श्रद्धांजलि देना और वह करेगा। द लिफायर एम्पायरियन हंस पड़ा। पाँच राज्यपालों ने तब दो सेवारत महिलाओं को अंतरस्थानीय छल्ले एकत्र किए। लिफायर एम्पेरियन के लिए उनके साथ इत्मीनान से चैट करना बहुत दुर्लभ था। चैटिंग के बीच वह अचानक आदित्य की ओर मुड़ा, आदित्य, तुम्हारा व्यवहार असाधारण है। अभी आपको कुछ और समय के लिए उत्तरी शहरी क्षेत्रों में खुद को संयमित करना जारी रखना चाहिए। भविष्य में यदि तुम नौ राजाओं में से किसी एक का पद चाहो तो मैं तुम्हें एक पद भी दे सकता हूँ। लिफायर एम्पायरियन के तहत नौ सम्राट अपने अपने क्षेत्र के शासक थे, उनके नियंत्रण में कई खदानें थीं और उनका अधिकार पाँच राज्यपालों में से एक की तुलना में अधिक था। इसके अलावा, एक गवर्नर को जो मिल सकता था, उसकी तुलना में वे जो खेती के संसाधन हासिल कर सकते थे, वह कहीं अधिक था। आदित्य को यह भी नहीं पता था कि लिफायर एम्पायर वास्तव में उसे भर्ती करना चाहता था या वह सिर्फ़ उसका इस्तेमाल कर रहा था। लेकिन सच्चाई चाहे जो भी हो, कम से कम लिफायर एम्पेरियन को सतह पर उसके प्रति बेहद उदार माना जा सकता है। आपके अधीनस्थ में बहुत अधिक आशा रखने की हिम्मत नहीं है, मैं महल के सभी निर्देशों का पालन करूँगा। लिफायर एम्पेरियन के सामने आदित्य हमेशा की तरह लो प्रोफ़ाइल रहते हुए भी बेहद विनम्र थे। लिफायर एम्पेरियन उसकी आँखों के सामने गहरे इरादे की चमक के रूप में हंसा। दो नौकरानियों ने गणना समाप्त करने के बाद राज्यपालों को खेती के संसाधनों का दस परसेंट दिया। इसके बाद राज्यपाल एक एक कर जाने लगे। गवर्नर जिया हो आदित्य पर एक ठंडी नज़र डालना नहीं भूले, उनकी आँखें तलवार की तरह तेज थीं। आदित्य ने छोड़ा नहीं, उसने प्रोटेक्टर चेन का पीछा किया, वह आदमी जो उसे अतीत में लिफायर जेल में यहाँ लाया था। सभी गवर्नरों के चले जाने के बाद लिफायर एम्पायर एक सोफे पर बैठ गया। पर्पल मून इमॉर्टल सम्राट लेट गया और उसके खिलाफ झुक गया क्योंकि उसने कहा, पैलेस भगवान, उस समय आदित्य अमर राजा साम्राज्य के चरम चरण पर था। अभी पचास साल से थोड़ा ही अधिक समय बीत चुका है, फिर भी वह पहले से ही मध्य चरण का अमर सम्राट है। तुम्हें इस आदमी से सावधान रहना होगा। ओह, तुम्हें लगता है कि वह मेरे लिए परेशानी का कारण होगा। द लिफायर एम्पायर मुस्कुराया। पचास साल हो गए हैं, लेकिन वह अभी भी ये कियानियों को नहीं भूल सकता है, अपने स्नेह को छिपाए बिना और उससे मिलने का अनुरोध कर रहा है। ज़ाहिर है, वह हमेशा उनके दिल में रही है। हालाँकि ये कियान्यू महल के स्वामी का दुश्मन है। आदित्य ने वास्तव में आपको कभी भी समर्पित नहीं किया है। यदि वह काफ़ी मज़बूत हो गया तो निश्चित रूप से उसके पास विद्रोही विचार होंगे। पर्पल मून अमर सम्राट धीरे से बोला हाँ हाँ क्या आपको लगता है कि जियालन कबीले से निपटना इतना आसान है? मैं वास्तव में आशा करता हूँ कि वह मज़बूत और मज़बूत होता जाएगा क्योंकि अगर ऐसा है, जब तक ये कियान्यू मेरे हाथों में है, वह जियालन कबीले के खिलाफ लड़ना जारी रखेगा। उस समय अगर वह वास्तव में मेरे नियंत्रण से बाहर है तो उससे निपटने में देर नहीं होगी। मध्य अवस्था की तो बात ही छोड़ दें, भले ही वह चरम अवस्था में हो, जब तक वह अमर सम्राट लोक में है, यह आसन उसे आसानी से कुचल सकता है।
दलिफायर एम्पायरियन हंस पड़ा। बैंगनी चाँद ने कुछ नहीं कहा। महल के स्वामी की दृष्टि उससे कहीं अधिक व्यापक है। उस अंधेरे और भयावह जेल के अंदर जहाँ ये कियानियों को कैद किया गया था, वह वर्तमान में अपने बालों में कंघी कर रही थी। अपनी खराब परिस्थितियों के बावजूद उसने अभी भी अपनी उपस्थिति बनाए रखने की पूरी कोशिश की। यहाँ तक कि उसकी कोठरी भी बहुत साफ़ सुथरी मानी जाती थी। पचास साल हो गए, क्या तुम थके नहीं हो? दूसरी कोठरी में बिखरे बालों वाली एक आकृति धीमी और कर्कश आवाज़ में बोल रही थी। ये कियान्यू उससे परेशान नहीं हो सकती थी, उसने कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन यह ठीक है क्योंकि तुम मेरी आँखों के लिए दावत हो। आप जैसी खूबसूरत और सेक्सी महिला, मुझे आश्चर्य है कि लिफायर एम्पायर वास्तव में आपको यहाँ तक सीमित रखने के लिए कैसे सहन कर सकता है। आपके खूबसूरत चेहरे और फिगर को देखते हुए क्या अफसोस है कि हम सेलमेट नहीं हैं, अगर नहीं, हे हे। क्या आप अपना गंदा मुँह बंद कर सकते हैं? ये कियान्यू शांति से बोली, लेकिन उसकी आँखों में ठंडक की चमक देखी जा सकती थी। हाँ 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 यहाँ अतीत में यह बहुत उबाऊ था। सौभाग्य से अब चिढ़ाने के लिए तुम्हारी जैसी सुंदरी है, इसलिए मैं बहुत कुछ बोल रहा हूँ। क्यों खुद को हर रोज तराशती हो? क्या तुम सच में सोचते हो कि वह चींटी तुम्हें इस जेल से बाहर ला सकती है? वह कैदी ठंडी हँसी। मैं आपको सपने देखना बंद करने की सलाह देता हूँ। चूँकि लिफायर एम्पायर ने आपको कैद कर रखा है, इसलिए कोई रास्ता नहीं है कि वह उस बच्चे को आसमान में उड़ने दे। दलिफायर एम्पायरियन, ये कियान्यू ने धीरे से मुस्कराते हुए कहा, वो बहुत ज़्यादा आत्मविश्वासी है। लिफायर पैलेस भगवान के रूप में वह स्वाभाविक रूप से एक उच्च अस्तित्व है। यही कारण हो सकता है कि वह मानता है कि वह सब कुछ नियंत्रित कर सकता है। लेकिन जब उसे एक दिन पता चलता है कि वह कितना गलत है तो उसे इस बात का पछतावा हो सकता है कि उसने आदित्य को नियंत्रित करने के लिए मेरा इस्तेमाल करना चुना। ओह! अगर हम यह कहें कि लिफायर एम्पायर ने गलती की है तो गलती यह होगी कि उसने हम दोनों को एक साथ एक ही कोठरी में बंद नहीं किया। यदि नहीं तो हमें इतना अकेला नहीं होना पड़ेगा। हाँ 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 वह कैदी पागलों की तरह हंसने लगा। ये कियान्यू की आँखें मारने के इरादे से टिमटिमा रही थीं। टैप टैप टैप। एक कर्कश आवाज़ निकली। वह उन्मत्त हँसी बंद हो गई क्योंकि कैदी ने अपनी निगाहें दूर की ओर घुमाई। अंधेरे में एक सफ़ेद वस्त्रधारी आकृति निकट आती हुई दिखाई दे रही थी। धीरे धीरे उनकी दृष्टि में एक सुंदर चेहरा प्रकट हुआ। जब उसने यह देखा तो ये कियानियों की आँखों में ठंडक तुरंत चली गई, उसकी जगह एक गर्म और कोमल मुस्कान ने ले ली। वह चुपचाप देखती रही कि सुंदर आकृति उसके और करीब आ रही है। दूसरी कोठरी में कैदी के रूप में उसकी आँखें संकुचित हो गईं क्योंकि वह देख रहा था। सफ़ेद लबादे वाली आकृति कदम दर कदम करीब आती गई। जैसे ही उसने उस कैदी पर नज़र डाली, जो ये कियानियों के प्रति अपमानजनक था, उसकी आँखों से एक तेज रोशनी की किरण निकली। एक क्षण बाद वह कैदी चिल्लाया जैसे उसकी आँखों से लाल तरल बह रहा हो। आदित्य को अब कैदी से कोई परेशानी नहीं थी। उसने ये कियानियों की कोठरी की ओर चलना जारी रखा। ये कियानियो मुस्कुराया और धीरे से बोला, तुम आ गए। हम्मा आदित्य ने सिर हिलाया, अपनी मुस्कान बनाए रखने की पूरी कोशिश कर रहा था। महल की मालकिन, तुम अब भी हमेशा की तरह खूबसूरत हो। आप ही जानते हैं कि मैं अब सुंदर हूँ, ये कियान्यू ने आदित्य को देखते ही हंस दिया।
आदित्य अजीब तरह से मुस्कुराया। यह महिला ऐसी थी जैसे वह वर्तमान में जेल में नहीं थी। या हो सकता है वह उसके सामने केवल वैसी ही होगी। आप यहाँ पचास साल बाद केवल एक बार आए हैं। क्या आपने लिफायर पैलेस के लिए कुछ उपलब्धियाँ हासिल की हैं? ये कियान्यू ने पूछा। वर्तमान में मुझे उत्तरी गवर्नर का पद सौंपा गया है, वह स्थान जहाँ जियालन कबीला स्थित है। अभी कुछ समय पहले मैंने उत्तरी शहरी क्षेत्रों में अभी अभी हंगामा किया है। आदित्य ने शांति से उसके साथ घटी घटनाओं को संक्षेप में बताते हुए कहा। कहानी सुनने के बाद ये कियान्यू ने हल्के से सिर हिलाया, तुम्हें और अधिक सावधान रहना होगा। वह जानती थी कि लिफायर पैलेस या जियालन कबीले की परवाह किए बिना किसी से भी निपटना आसान नहीं था। आदित्य बीच में फंस गया था, कोई भी कल्पना कर सकता है कि वह किस दबाव में था। मैं करूंगा, आदित्य ने गंभीरता से सिर हिलाया। वह फिर बोला, महल की मालकिन, क्या आप करीब आ सकती हैं? क्यों? आप मेरा फायदा उठाना चाहते हैं? ये कियान्यू आकर्षक ढंग से मुस्कुराई। वह फिर गिड़गिड़ाया, कोई रास्ता नहीं। आदित्य का चेहरा काली रेखाओं से भरा हुआ था। इसके बाद वह नम जमीन पर बैठ गया और सम्राट पत्थर का एक बड़ा टुकड़ा निकाल लिया। उसके बाद जैसे ही उन्होंने मूर्तिकला शुरू की, उनकी कानून ऊर्जा से एक खंजर बन गया। ये कियान्यू आदित्य को यह कहते हुए सुनने के लिए उसकी हरकतों को देखता रहा, फिर जब तुमने मेरी मदद की तो मैंने तुम्हारे बारे में पूरी तरह से खबर खो दी। उसके बाद मैं वापस सुंदर झील पर गया और अपने मन में आपके साथ एक मूर्ति गढ़ने लगा। यह तब था जब मैं पहली बार अमर सम्राट के दायरे में आया था। अब जब मैं मध्य चरण में पहुंच गया हूं तो मुझे आपकी एक और मूर्ति गढ़ने दीजिए। ठीक है, ये कियान्यू मुस्कुराई। वह जमीन पर लेट गई, पीछे की ओर झुकी और अपने खूबसूरत पैरों को दिखा रही थी जो एक दूसरे के ऊपर आड़े हुए थे। उसने अपनी उंगलियां अपने बालों में फेरी और उसके चेहरे पर एक आकर्षक भाव आया, मुझे इस स्थिति में तराशें। आदित्य कुछ अचंभे में पड़ गया। उसने अपना सिर हिलाने से पहले कुछ पलों के लिए उसके सामने उत्कृष्ट प्राणी को देखा। स्टारलाइट चमकी, सम्राट स्टोन ने धीरे धीरे एक खूबसूरत महिला का रूप धारण कर लिया, जिसमें आकर्षण और आकर्षण था। यह पूरा हो गया है। आदित्य ने ये कियान्यू को देखने के लिए तैयार मूर्ति को दे दिया। ये कियान्यू ने सिर हिलाया, ठीक है, तुम वापस आ सकते हो। यदि आप भविष्य में मुझे याद करते हैं तो आप मूर्तिकला को बाहर निकाल सकते हैं और इसे देख सकते हैं। क्या तुम सच में मुझे इतना देखकर नफरत करते हो? आदित्य फूट फूट कर मुस्कुराया। अतीत में क्या तुम वही नहीं थे जो लगातार मुझे टाल रहे थे? मुझे चिंता है कि तुम मुझ पर मोहित हो जाओगे। ये कियान्यू ने एक शैतानी मुस्कान प्रकट की। आदित्य को कुछ ग्लानि महसूस हुई और उसने आहें भरते हुए कहा, मेरी प्रतीक्षा करो। हम ये कियान्यू ने धीरे से सिर हिलाया, याद रखें, आपको हमेशा लो प्रोफाइल रखना चाहिए। यहां तक कि जब आपको लगता है कि आपके पास पर्याप्त ताकत है, तब भी आपको लो प्रोफाइल रखना होगा जब तक कि आप आश्वस्त न हो कि आप एक स्ट्राइक के साथ एक निश्चित मार हासिल कर सकते हैं।
मैं समझता हूँ, आदित्य ने गंभीरता से सिर हिलाया। वह जानता था कि ये कियान्यू किसकी बात कर रहा था। आदित्य ने एक बार फिर ये कियान्यू की तरफ देखा। इसके बाद वह मुड़ा और चला गया। उसने उस कैदी से कुछ नहीं कहा जिसे उसने अंधा कर दिया था। उस कैदी ने भी दर्द सहा और कुछ कहने की हिम्मत नहीं हुई। कभी कभी जिंदा रहना शान से ज्यादा जरूरी होता था। भले ही वह लिफायर जेल में एक असहनीय जीवन जी रहा था, फिर भी मरने से अच्छा था। ये कियान्यू ने विपरीत कोठरी में अंधे कैदी की तरफ देखा और उसके होठों पर मुस्कान आ गई। अफसोस की बात है कि नेत्रहीन कैदी फिर कभी उसका चेहरा नहीं देख पाएगा। शायद यही वजह थी कि आदित्य ने इस कैदी को अंधा कर दिया।